Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी Class 10 Civics का चैप्टर Political Parties. Okay, तो चैप्टर शुरू करने से पहले चैप्टर का ओवरव्यू लेते हैं दैट एक्चुअली में हमें इस चैप्टर में क्या पढ़ना है। तो Political Parties के बारे में हमें कुछ ना कुछ नॉलेज होती है। अगर अभी मैं आप लोगों को बोलूँ कि मुझे कुछ Political Parties के नाम कमेंट सेक्शन में बताओ तो सब अच्छे बता देंगे, दीदी बीजेपी एक Political Party है, कांग्रेस एक Political Party and so on. In fact कई बच्चों को तो बाहर के देश की Political Parties के भी नाम पता होंगे, ठीक है। तो हमें काफ़ी नॉलेज होती है रिलेटेड टू Political Parties, हमने सुना होता है Political Parties के बारे में काफ़ी कुछ। तो इस चैप्टर में हम ना इन डीप Political Parties को पढ़ने वाले हैं कि एक्चुअली में ये क्या फंक्शंस परफॉर्म करती हैं, इनकी क्या ज़रूरत है हमारे को, why do we need Political Parties and कितने टाइप के पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम होते हैं। जैसे एक वन पार्टी सिस्टम होता है, two party system, multi party system, regional parties कौन सी होती है, national parties, so on detail में पढ़ने वाले। थोड़ी थोड़ी नॉलेज सबको होती है। आज हम इस चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे Political Parties के बारे में, डेफिनेशन से लेके इनमें क्या कमियां हैं, क्या सुधार आने चाहिए, सब कुछ पढ़ने वाले हैं। तो विद इन वन वीडियो मैं आपको ये पूरा का पूरा चैप्टर कवर करवा दूंगी। तो जल्दी से शुरू करते हैं चैप्टर का एक्सप्लेनेशन। हाँ, तो अगर हम देखें ना, अगर मैं आपको अगर आपसे सिंपली बोलूँ तो जब आप कभी घर से बाहर निकलते हो, क्या तुमने कभी नोटिस करा है कि हमें कभी ना कभी कोई होर्डिंग दिख जाता है, वहाँ पे किसी न किसी Political Party का सिंबल लगा होता है ना, कोई उनके लीडर लग की पिक्चर लगी होती है, कोई स्लोगन होता है या कुछ वो त्यौहार की विश लगी होती है, है ना, हमने कई बार देखा है। या फिर अगर आप टीवी भी खोलते हो तो रिलेटेड टू Political Parties की ऐसा कई बार होता है कि डिबेट्स चल रही होती है काफ़ी सारे लीडर्स की, या उससे रिलेटेड न्यूज़ आ रही होती है। या अगर हम घर में भी कभी बैठे होते हैं, कोई फैमिली गेट टुगेदर है या कई बड़े लोग बैठे होते हैं, तो आपने हमेशा देखा होगा दे आर डिस्कसिंग दैट क्या चल रहा है देश में आजकल, ये पार्टी ये पार्टी, इससे रिलेटेड लोग बात कर रहे होते हैं हमारे आसपास में। तो हम लोगों को हर जगह, चाहे हम घर घूम रहे हैं, चाहे हम टीवी देख रहे हैं, चाहे हम बात सुन रहे हैं, कभी ना कभी Political Parties and इन लीडर्स से रिलेटेड सुनने को देखने को मिलता रहता है, है ना। ये चीज़ आप लोगों ने अग्री करते होगे ना इस बात से? हाँ, तो यही चीज़ जो है हमें हमारे चैप्टर की फर्स्ट लाइन में भी बताई गई है। कैसे बताई गई है, लेट मी टेल यू। तो हमारा फर्स्ट टॉपिक क्या है? हमारा फर्स्ट टॉपिक है why do we need Political Parties, हमें Political Parties की क्या नीड है। और इस Political Parties की नीड वाले लाइन के एग्जैक्ट नीचे हमें ये भी बता रखा है that Political Parties are the most visible institution in our democracy. Visible मतलब यानी कि हम सब जानते हैं Political Parties के बारे में। विजिबल मतलब ये नहीं कि आपको होर्डिंग दिख रहा है, आपको टीवी पे दिख रहा है या आपको घर में बातें सुनते हुए मिले Political Parties रिलेटेड, नो। विजिबल मतलब ये है दैट देखो Political Parties के बारे में हमें कुछ ना कुछ नॉलेज ज़रूर होती है, हमें उनके बारे में क्या चल रहा है क्या नहीं हो रहा है कहीं ना कहीं से सुनने को मिलता रहता है। इसीलिए हम कह सकते हैं कि Political Parties जो है हमारी डेमोक्रेसी का, डेमोक्रेसी मीनिंग तो आप सबको पता होगा, हमारे लोकतंत्र का सबसे विजिबल एंड सबसे ज़्यादा आप कह सकते हो एक तरीके से पॉपुलर इंस्टीट्यूशन है। रिलेटेड टू Political Parties हम सबको कुछ ना कुछ नॉलेज ज़रूर होती है। इनफैक्ट हमें बुक में और अच्छे से बता रखा है इसका एग्जाम्पल कि क्यों हम Political Parties को विजिबल कहते हैं। एक तो मैंने आपको बता ही दिया कि हमें इधर उधर देखने को सुनने को मिलता रहता है, प्लस Political Parties से रिलेटेड अगर हम अपने अपने ही देश की बात कर लेते हैं, अगर हम जाएँ रिमोट एरियाज़ में या फिर ऐसे एरियाज़ में जहाँ पे लोगों को इतनी नॉलेज नहीं है, एजुकेटेड नहीं है लोग ज़्यादा, लोगों को नहीं पता कॉन्स्टिट्यूशन क्या होती है। अब तुम्हें तो पता है कॉन्स्टिट्यूशन क्या होती है, आपने सिक्स से लेके नाइन तक काफ़ी कुछ रिलेटेड टू कॉन्स्टिट्यूशन पता पढ़ा, आपको पता है फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं, यू आर वेरी मतलब तुम्हें तो बहुत थरो है इस कॉन्सेप्ट से, तुम्हें सिविक्स आती है। बट कुछ लोग जिन्हें नहीं पता कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, संविधान क्या है, डेमोक्रेसी क्या है, उन्हें ये नहीं पता है कि कैसे चलती है सरकार, बट उन्हें ये ज़रूर पता होगा कि दो Political Parties होंगी और अब की बार जब इलेक्शन होंगे तो कुछ Political Parties होंगी जो चुनाव में खड़ी होंगी, उनमें से किसी एक को उन्हें वोट डालना होगा और फिर कोई एक सरकार बना लेगी। ये नॉलेज सबको होती है। अगर आप गाँव में भी चले जाओगे तो उनसे अगर आप पूछो कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ है, क्या होती है कॉन्स्टिट्यूशन, तो हो सकता है वहाँ पे लोगों को जो लेस एजुकेटेड है कॉन्स्टिट्यूशन ना पता हो, बट अगर आप उनसे Political Parties से रिलेटेड कुछ पूछोगे तो उन्हें डेफिनेटली पता होगा, उन्हें अपने लोकल लीडर का नाम भी पता होगा, उन्हें Political Parties के मेन लीडर का नाम भी पता होगा और ये भी पता होगा कौन अब चुनाव में खड़ा होगा और कौन जीतने वाला है, ठीक है। तो इसीलिए बोला जाता है that political parties are the most visible institution in our democracy, क्योंकि सबको जो है हमारे आसपास में अगर हम रिमोट एरियाज़ में जाए लेस एजुकेटेड पीपल को, तो जो है उनको यही लगता है कि सरकार बनेगी हमारी, तीन चार Political Parties होंगी मेन मेन, वो चुनाव में खड़ी होंगी, उनमें से किसी एक जो मेजॉरिटी बनाएगी वो जीत जाएगी। ऐसी नॉलेज सबको होती है रिलेटेड टू Political Parties, ठीक है। अब इससे हमें ये समझ में आएगा इसकी Political Parties बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं, ठीक है। अब पॉपुलर है मतलब ये नहीं कि बस अच्छी अच्छी वाली पॉपुलैरिटी नहीं, कई बार Political Parties को क्रिटिसाइज भी करा जाता है कि जो कुछ भी गलत हो रहा है हमारे देश में वो Political Parties की वजह से हो रहा है, बहुत डिलेज हो जाते हैं डिसीजन मेकिंग में एंड ऑल दैट, कई बार इन्हें बहुत क्रिटिसाइज भी करा जाता है। And in fact political parties social and political division भी क्रिएट कर देती हैं एट टाइम्स। अब सोशल पॉलिटिकल डिवीजन कैसे होता है, जैसे कि अगर मैं कहूँ कि मैं पॉलिटिकल पार्टी ए की सपोर्टर हूँ, मैं ज़्यादा किसी पॉलिटिकल पार्टी का नाम नहीं ले रही हूँ, आपको सिंपली एक्सप्लेन कर रही हूँ, ठीक है। दो पॉलिटिकल पार्टी है ए एंड बी, मैं कह रही हूँ कि मैं ए की सपोर्टर हूँ तो मैं ए वालों की साइड हो गई, ए पॉलिटिकल पार्टी की, और तुम लोग कह रहे हो कि तुम बी की सपोर्टर हो, तो यहीं पे हमारे बीच में डिवीजन हो गया, मैं ए के सपोर्टर तुम बी के सपोर्टर हो, सारे के सारे स्टूडेंट्स, तो यहीं पे डिवीजन हो गया ना। तो यस, ऐसा ही होता है एट टाइम सोसाइटी में अलग-अलग Political Parties होती हैं, लोग जो है अलग-अलग Political Parties के सपोर्टर्स बन जाते हैं, अपना इंटरेस्ट उसमें फाइंड करते हैं, तो उससे हमारी सोसाइटी में सोशल एंड पॉलिटिकल डिवीजन हो जाता है, जिसको आगे हम और डिटेल में भी पढ़ेंगे। तो इसलिए कई बार ये क्वेश्चन उठता है कि अब ये Political Parties को क्रिटिसाइज़ करा जाता है और Political Parties डिवीजन क्रिएट कर देती है हमारी सोसाइटी में, तो हमें क्या ज़रूरत है Political Parties की, why do we need political parties. अब हमें ये क्वेश्चन अराइज होता है, पर इस क्वेश्चन को आंसर करने से पहले हमें ये पढ़ लेना चाहिए कि ये Political Parties एक्चुअली में करती क्या है, और फिर हम इनके फंक्शंस देखेंगे, फिर हम अपने आप डिसाइड कर लेंगे कि हमें इनकी ज़रूरत है या फिर नहीं है, ठीक है। तो पहले देखते हैं क्या काम करती हैं ये, तभी तो आप कहोगे why do we need them का आंसर तभी तो कर पाओगे जब आप देखोगे ये क्या काम करती हैं। तो अभी हमें डिटेल में देखेंगे कि Political Parties क्या काम करती है। एंड इनफैक्ट हमें एक और चीज़ बताइए, क्या आज से अगर सौ साल पहले की बात करो अगर आप, मतलब सौ साल पहले बहुत ही कम ऐसी कंट्रीज़ थी जहाँ पे Political Parties थी, मतलब बिना Political Parties के ही गवर्नमेंट चलती थी अलग अलग टाइप से। बट अगर आज की बात करें तो बहुत कम ऐसी होंगी जहाँ Political Parties नहीं है। तो ये जो इतना ड्रास्टिक चेंज आया विद इन हंड्रेड ईयर्स, ये भी हमें बता रहा है एक तरीके से कि Political Parties काफ़ी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है, तभी तो सबने अडॉप्ट करा होगा, ठीक है। तो धीरे धीरे हमें सब कुछ समझ में आ जाएगा हमारे चैप्टर में ही, ठीक है। तो let's continue our chapter and पढ़ते हैं सबसे पहले Political Parties का मीनिंग। बेसिकली छोटी सी डेफिनेशन लर्न करनी है और समझना है होती क्या है Political Parties. तो देखो Political Parties क्या होती है। अब Political Parties a group of people with same ideology who come together to contest election and form government. अब क्या है, हिंदी में समझाती हूँ। तो Political Parties क्या है, ग्रुप ऑफ पीपल है, एक जैसे सोच के, एक जैसे विचार के ग्रुप ऑफ पीपल हैं जो इकट्ठे आए हैं अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन, एक पार्टी बनाने के लिए। पार्टी वो शादी party, birthday party, breakup party नहीं, नहीं, कौन सी पार्टी, Political Party बनाने आए हैं। तो देखो जैसे अगर ये ग्रुप ऑफ पीपल इकट्ठे आते हैं, इनके सेम सेम विचार होते हैं, किस लिए आते हैं, इलेक्शन, चुनाव में खड़े होने के लिए। एंड अगर ये जीत जाएंगे तो क्या करेंगे, सरकार बनाने के लिए। तो उसको हम कहते हैं Political Party. अब ऐसा भी हो सकता है हम लोग अपना ग्रुप बनाएं, मैं और जितने स्टूडेंट्स हैं टेंथ के, हम अपना एक ग्रुप बनाते हैं। हम अपना ग्रुप क्यों बना रहे हैं कि हम लोग ना स्टडीज़ करेंगे साथ में मिलके, एक दूसरे को टिप्स देंगे कैसे पढ़े, ये वो, हमने अपना एक ग्रुप बना लिया। तो हमारे ग्रुप को Political Party नहीं बोला जाएगा। एक वो ग्रुप जिनकी सेम सेम आइडियोलॉजी है, प्लस वो उन्होंने अपना ग्रुप बनाया क्यों है, इलेक्शन में कंटेस्ट करने के लिए, एंड अगर जीत गए तो सरकार बनाने के लिए, उसको हम Political Party कहते हैं। ऐसे तो बहुत ग्रुप्स होते हैं, हर ग्रुप को Political Party नहीं बोला जाएगा, नो, उस ग्रुप को Political Party बोला जाएगा, समझ लो आप। अब जैसे हमारी भी एक आइडियोलॉजी होगी, अगर हम अपना ग्रुप बना रहे हैं, टेंथ का ग्रुप हम बना रहे हैं, मैं आप हम सब मिलके, हमारी आइडियोलॉजी क्या है, हमें टेंथ को सिंपल बनाना है, हमें टेंथ में पढ़ाई करते समय जो कुछ भी हमें चीज़ों की ज़रूरत है, क्या माइंडसेट हमें रखना है, हम उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे टाइमली। हमने अपना एक ग्रुप बना लिया, बट हमारे ग्रुप को Political Party नहीं बोला जाएगा। Political Party कौन सा ग्रुप होती है, वो ग्रुप जहाँ पे लोग इकट्ठे आते हैं, उनकी एक आइडियोलॉजी होती है, बट वो इकट्ठे मिलकर क्यों आए हैं, सो that वो इलेक्शन में कंटेस्ट कर सके और चुनाव में खड़े हो सके, और अगर वो जीत जाए तो फिर वो हमारे लिए सरकार बनाएंगे, ठीक है। ये होती है Political Party की सिंपल सी डेफिनेशन। तो आप हिंदी में आई थिंक सो तुम्हें लर्न भी हो गई होगी क्या, a political party is group of people who come together to contest election and hold power in the government, ठीक है। अब आगे मूव करते हैं। तो देखो जब भी कोई Political Party बनती है, ठीक है, कोई ग्रुप ऑफ पीपल अपनी Political Party बनाते हैं, तो वो ज़रूर कुछ ना कुछ सोच विचार, कुछ आइडियोलॉजीज अपनी फॉर्म कर लेते हैं, किस लिए, कलेक्टिव गुड के लिए। अब आइडियोलॉजी किस लिए होती है, संसार के उद्धार के लिए, कलेक्टिव गुड। यहाँ पे संसार से मतलब है इंडिया, इंडिया के कलेक्टिव गुड के लिए कुछ पॉलिसीज बनाते हैं कि अगर हम सरकार हमारी बनी तो हम इन इन चीज़ों के ऊपर वर्क करेंगे, ठीक है। ऐसा हर एक Political Party करती है। बट अब ये जो कलेक्टिव गुड है, यानी कि वेलफेयर, ये सबके लिए अलग हो सकता है। अभी हमने इको का चैप्टर पढ़ा था डेवलपमेंट, उसमें उन्होंने हमें समझाया था दैट डेवलपमेंट गोल्स सबके लिए अलग होते हैं, एक छोटे बच्चे के लिए अलग है, एक फार्मर के लिए अलग है, इंडस्ट्रियलिस्ट के अलग है। वैसे ही वेलफेयर का भी यही सीन होता है। अब वुमेन के लिए वेलफेयर होगा कि वुमेन एम्पावरमेंट हो जाए, और अगर कोई अनएम्प्लॉयमेंट यूथ है, अनएम्प्लॉयड यूथ है जिसके बाद जॉब नहीं हो, कहेगा कि मेरा वेलफेयर तब होगा जब जॉब्स क्रिएट हों। कोई इंडस्ट्रियलिस्ट चाहेगा कि इंडस्ट्रियलाइजेशन इंक्रीज हो, उनको बेनिफिट्स मिले तो वेलफेयर है। और कोई फार्मर चाहेंगे कि उनको क्रेडिट फैसिलिटी अच्छे से मिले एंड उनके लिए कुछ अच्छा अच्छा हो, वो वेलफेयर है। तो यहाँ कलेक्टिव गुड ना काफ़ी डाइवर्ज हो जाता है, सबके लिए गुड मतलब अलग-अलग होता है। तो इसीलिए जो है Political Parties क्या करती हैं, Political Parties अपनी पॉलिसीज़ बनाती हैं and during election campaigns, election campaign के टाइम पर क्या करती हैं, they seek the support of the public, public का सपोर्ट सीक करती हैं। अब पॉलिटिकल पार्टी ए है, बी है, सी है, तीनों के तीनों इलेक्शन कैंपेन्स में पार्टिसिपेट करेंगी और जाके लोगों को बताएंगी, जनता को बताएंगी कि अगर आपने हमें वोट दिया तो हम ये ये पॉलिसीज़ लेकर आएंगे, हम आप लोगों के भले के लिए ये ये काम करेंगे, और जिसको जनता सपोर्ट दे देती है वो जीत जाती है और सरकार बन जाती है।
ओके गाइस, तो अब
हम Political Parties के बारे में काफ़ी कुछ जान चुके हैं। Political Parties की आपको डेफिनेशन समझ में आ गई और आपको ये भी समझ में आ गया दैट Political Parties की अपनी पॉलिसीज़ होती है, प्रोग्राम्स होते हैं, आइडियोलॉजी होती है, जो वो जाके जो है जनता को बताते हैं, यानी कि लोगों को जाके ड्यूरिंग इलेक्शन कैंपेन्स बताते हैं और उनका सपोर्ट मांगते हैं, वोट मांगते हैं कि अगर हम सरकार बना लेंगे, अगर हम जीत जाएंगे तो हम ये ये पॉलिसीज़ को लागू कर देंगे। और फिर जिस पॉलिसी को सबसे ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, यानी कि जिस पार्टी की पॉलिसी को जनता सबसे ज़्यादा सपोर्ट करती है, वो जीत जाते हैं। तो ऐसे ही होता है। आपने कई बार इलेक्शन देखे भी होंगे, अगर आप रिसेंट इलेक्शन याद करो तो हर एक Political Party ने, चाहे बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो, जितनी भी हमारी अलग-अलग Political Parties है तो वो अलग-अलग प्रोमिसेस करती है इलेक्शन कैंपेन के टाइम में, और after winning they do fulfil their promises, कुछ प्रोमिसेस फुलफिल भी करते हैं। तो इस तरीके से सिस्टम चलता है हमारी Political Parties का। अब आगे मूव करते हैं। अब दो कॉन्सेप्ट है जो हमारे लिए समझना बहुत ज़रूरी है, एक है पार्टीसनशिप और दूसरा है पार्टीसान। अब जैसे फ्रेंडशिप तो तुम्हें पता है, फ्रेंडशिप समझने के लिए पहले फ्रेंड का मीनिंग भी तो पता होना चाहिए, वैसे ही पार्टीसानशिप समझने के लिए पहले पार्टीसान का मतलब समझो। तो पार्टीसान मतलब बहुत सिंपल होता है। पार्टीसान मतलब एक ऐसा इंसान जो किसी एक पार्टी को आंख बंद करके विश्वास करता है और उसे फॉलो करता है, उसे कहते हैं पार्टीसान। कोई एक पर्टिकुलर Political Party के बारे में आप सोच लो, यानी कि वो इंसान उसको सपोर्ट ही करेगा, चाहे वो Political Party कुछ सही कर रही है तब भी, कुछ गलत कर रही है तब भी आग बंद करके उस Political Party का सपोर्टर फॉलोअर बन जाएगा। तो उस चीज़ को क्या कहते हैं हम, पार्टीजान। एंड पार्टीजानशिप मतलब क्या होता है, पार्टीजानशिप उसी चीज़ को रेफर कर दिया जाता है, it is an inability to take balance view, यानी कि अगर आप किसी एक पार्टी के बिल्कुल अंधभक्त बन जाओगे, यानी कि आग बंद करके भरोसा करने वाले बन जाओगे, तो आप एक बैलेंस व्यू नहीं ले सकते हो। चाहे वो सही काम करेंगे तब भी आप उन्हें सपोर्ट कर रहे हो, अगर वो गलत काम कर रहे हैं तो भी आप उन्हें सपोर्ट कर रहे हो। तो कई बार Political Parties की वजह से ये सब चीज़ें भी देखी जाती है दैट जो है लोग उनके फॉलोअर्स बन जाते हैं एंड पार्टीजानशिप का कॉन्सेप्ट देखा जाता है दैट Political Party कुछ गलत भी कर रही होती है तो भी there are many people who supports them. तो ये सब तो पॉलिटिक्स में चलता रहता है। तो आगे मूव करते हैं अब हम और अब हमें जानना है Political Parties के थ्री मेन कंपोनेंट्स के बारे में। तो थ्री मेन कंपोनेंट्स होते हैं, सबसे पहले होते हैं लीडर्स, जो पॉलिटिकल पार्टी के फेस होते हैं, जिन्हें हम देखते रहते हैं, ठीक है। Then active members, active members का बहुत काम होता है Political Parties में, कमेटीज से लेके and different different events organise कराना and so on. Ground work जो होता है वो एक्टिव मेंबर्स करते हैं। And then comes the followers. Followers कौन हो गए? वही जो किसी पॉलिटिकल पार्टी की आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं, उन्हें मानते हैं। जैसे अगर मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी को फॉलो करती हूँ, मैं उनकी आइडियोलॉजी में बिलीव करती हूँ, मैं हर बार उन्हें ही वोट डालती हूँ, तो मैं उनकी कौन बन गई? मैं उनकी फॉलोअर बन गई कि मैं उन्हें सपोर्ट कर रही हूँ, ठीक है। तो leaders, active members and the followers, ये होते हैं Political Parties के कॉम्पोनेंट्स। तो यहाँ पे हमने काफ़ी कुछ Political Parties से रिलेटेड समझ लिया है। अब हमें मूव करना है अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, that is functions of the political party. तो सबसे पहला फंक्शन तो बहुत सिंपल है पॉलिटिकल पार्टी का, वो क्या होता है कि ये जितने भी पॉलिटिकल ऑफिसेज होते हैं ना, उनको फिल कर देते हैं, यानी कि वहाँ पे जाके उनकी कुर्सियाँ भर देते हैं, वहाँ जाके काम करते हैं, बैठते हैं। मतलब ये है कि जितने भी हमारे बड़े-बड़े ऑफिस होते हैं, कार्यालय होते हैं, जहाँ काम चल रहे होते हैं, वो सब ये पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर्स ही होते हैं जो वहाँ पे जो है अलग-अलग एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब्स परफॉर्म करते हैं। बट अभी डिटेल में भी पढ़ना है हमें पॉलिटिकल पार्टी के सारे के सारे फंक्शंस को, ओके। और इस पे एग्जाम में डेफिनेटली क्वेश्चन भी आता है हमारे को, तो पढ़ते हैं डिटेल में। तो सबसे पहला फंक्शन है पार्टीज कंटेस्ट इलेक्शन। पार्टीज क्या करती है? इलेक्शन में कंटेस्ट करती है। यही तो मैंने अभी सबसे पहले आपको समझाया डेफिनेशन में। पॉलिटिकल पार्टी कौन सा ग्रुप है? वो ग्रुप है जो इकट्ठे आए हैं सेम आइडियोलॉजी लेकर, किस लिए? इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए और सरकार बनाने के लिए। तो पहला फंक्शन तो बहुत आसान है, हमें लर्न हो गया। बट इसमें कुछ एक्स्ट्रा भी बता रखा है हमें इस फंक्शन में, वो ये बता रखा है दैट हर एक डेमोक्रेसीज में, मोस्टली डेमोक्रेसी में, लोकतंत्र में क्या होता है, अलग-अलग Political Parties होती है, अपने कैंडिडेट्स खड़े करते हैं और हम उनमें से किसी एक को चूज़ करके वोट डालते हैं, है ना। तो जो ये कैंडिडेट्स जो है, कई बार ऐसा होता है जैसे हमें यूएसए का बता रखा है, यूएसए में एक पॉलिटिकल पार्टी है, वो अपने कैंडिडेट्स खड़े करने का उनका सिस्टम क्या होता है कि जो फॉलोअर्स होते हैं एंड जो एक्टिव मेंबर्स होते हैं वो डिसाइड करते हैं कि कौन से मेंबर्स खड़े होंगे। जैसे कि इसको एक एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे एक पॉलिटिकल पार्टी है, इसका नाम है ए, ठीक है, ये ए है और ये कहाँ की है? यूएसए की है। तो यहाँ यूएसए में ना जो एक्टिव मेंबर, जो सेकंड एंड थर्ड वाले हैं, मैंने आपको बताया ना Political Parties के थ्री कंपोनेंट्स होते हैं, leaders, active members and followers, या फिर आप उसको क्या कह सकते हो, सपोर्टर्स भी कह सकते हो, ठीक है। तो यहाँ यूएसए में क्या होता है कि जो एक्टिव मेंबर्स और सपोर्टर्स होते हैं ना, वो कैंडिडेट्स भेजते हैं, वो चूज़ करते हैं कैंडिडेट्स को। जैसे एक कैंडिडेट चुन लिया जिसका नाम है रॉय, एक का नाम है रिक, एक का नाम है रैल्फ। एग्जाम्पल, ऐसी एग्जाम्पल दे रही हूँ मैं आपको। तो ये तीन कैंडिडेट्स चूज़ करें पॉलिटिकल पार्टी ए ने। तो यूएसए में क्या होता है कि एक्टिव मेंबर्स एंड जो सपोर्टर्स है वो कैंडिडेट्स को जो है चूज़ करते हैं। बट अगर हम इंडिया की बात करें तो हमारे इंडिया में एक्टिव मेंबर्स और सपोर्टर्स नहीं, जो पार्टी के टॉप लीडर्स होते हैं वो कैंडिडेट्स को चूज़ करते हैं। यानी कि टिकट कौन देता है? जो कैंडिडेट्स को कौन देता है? जो टॉप लीडर्स होते हैं। और यूएसए में कौन देते हैं? एक्टिव मेंबर्स एंड सपोर्टर्स। तो आपको आई होप समझ में आ गया होगा इलेक्शन कंटेस्ट करने वाला। अब आते हैं कौन से सेकेंड नंबर के फंक्शन पे।
अब सेकंड नंबर का फंक्शन भी हमने अपनी डेफिनेशन में पढ़ा था, क्या था, मैंने आपको बताया था सेम सेम आइडियोलॉजी के लोग इकट्ठे आते हैं, तो it's related to ideology, policies and programmes only. तो political parties put forward different policies and programme. अब हर एक Political Party क्या करती है, अलग अलग पॉलिसीज एंड प्रोग्राम लोगों के सामने लाती है। अब इस चीज़ को आप समझो कि एक Political Party कह रही है ए कि अगर मैं जीत गई तो मैं वुमेन एम्पावरमेंट पे काम करूंगी, तो उनकी पॉलिसी क्या हो गई, वुमेन एम्पावरमेंट। अब एक Political Party है बी, वो कह रही है कि अगर मैं जीत गई तो मैं फार्मर्स के लिए काम करूंगी, तो वो फार्मर वेलफेयर के लिए काम करेंगे। Political Party की बी की आइडियोलॉजी हो गई। अब एक Political Party है सी, वो कह रही है कि मैं क्या करूंगी, चलो मान लेते हैं कि Political Party सी कह रही है कि मैं अनएम्प्लॉयमेंट हटाने की कोशिश करूंगी, तो उनकी जितनी भी आइडियोलॉजीज होंगी वो रिलेटेड टू एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होंगी। तो ये क्या हो गई, अलग अलग Political Parties का यही पॉलिसीज एंड प्रोग्राम्स बनाते हैं, जनता को दिखाते हैं, जनता को जो पसंद आती है उन्हें वोट देती है और वो जीत जाते हैं।
अलग काम होता है। तो अब
एक और चीज़ है इसमें जो हमें समझनी है, ये हमें बुक में अच्छे से समझाया है। क्या है देखो कि each of us may have different opinions and views on what policies are suitable for the society. अब हम सबके लिए, जैसे मैंने आपको तीन women empowerment, farmer and and unemployment के एग्जाम्पल दिए, तो सबके लिए जो है गुड का मतलब अलग है। हर कोई चाहेगा कि Political Party जो जीत रही है हमारे लिए काम करे, सबकी अलग अलग इच्छाएं होंगी, है ना। But no government can handle such a large variety of views. But कोई भी ऐसी गवर्नमेंट नहीं हो सकती है जो सबकी वेलफेयर विश पूरी कर दे, सबकी तो नहीं हो सकती है ना। तो इसीलिए ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल हमारी Political Parties प्ले करती हैं डेमोक्रेसी में। वो क्या करती हैं, वो ग्रुपिंग कर देती हैं मल्टीपल और सबसे इंपॉर्टेंट ओपिनियंस की ग्रुपिंग कर देती हैं। जो हमारे, जैसे इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो चीज़ें सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं समय पे काम करने के लिए, उनको ग्रुप कर देती हैं और उन पे काम करना शुरू कर देती हैं, ठीक है। This is what the parties do, ठीक है। तो हर एक Political Party, जब कोई Political Party जीत भी जाती है, आगे देखो आप यहाँ पे, a party reduces a vast multitude of opinion. Multitude मतलब बहुत सारे ओपिनियंस को क्या कर देती है, फ्यू बेसिक ग्रुप कर देती है, ठीक है। और क्या करती है फिर जो गवर्नमेंट बनती है वो रूलिंग पार्टी की बनाई हुई जो पॉलिसीज उन्होंने ग्रुप करी होती है उस पर लॉज बनाती है। अब जैसे कि जो हमारी अभी इस समय बीजेपी की सरकार है, ठीक है, तो जो कुछ भी उन्होंने ग्रुप करके हमारे वेलफेयर के लिए स्कीम बनाई है उन पे ही हमारी गवर्नमेंट जो है लॉज बनाती है। तो आप समझ रहे हो कि बहुत सारे ओपिनियन है, हर कोई चाहेगा ये भी हो, ये भी हो, ये भी हो। तो Political Parties का काम होता है कि वो वास्ट मल्टीट्यूड ऑफ ओपिनियंस को ग्रुप कर देती है, यानी कि देश में जो सबसे ज़रूरी चीज़ है इस समय पे करने की, जैसे अगर अभी की बात करें हम तो सबसे पहले तो हमें पैंडमिक से लड़ना है, उसके बाद हमें एम्प्लॉयमेंट जनरेट भी करनी है, इंडस्ट्रियलाइजेशन पे फोकस करना है, और क्या करना है, एजुकेशन को इंक्रीज़ करना है। जो कुछ बेसिक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है उनको ग्रुपिंग करती है। कौन करती है, रूलिंग पार्टी, और उसके ऊपर लॉज बनाती है हमारी गवर्नमेंट। तो हर एक Political Party का ये काम भी होता है कि जो अलग-अलग different different opinions, policies, programmes होते हैं उनको ग्रुप कर देते हैं। तो इस चीज़ को आई होप आप लोग समझ गए होंगे। अब आप मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट फंक्शन पे। तो parties play a decisive role in making laws of a country. हाँ भाई, ये तो होता ही है, Political Parties लॉज बनाती है। वो कैसे? लॉज तो हमारे लेजिस्लेचर में बनते हैं, लोकसभा में, राज्यसभा में कोई बिल पास होना होता है उस पर बहस होती है और फिर उस पर आर्ग्यूमेंट्स होती हैं, फिर उस बिल को फाइनली जो है अगर सबको सही लगता है तो पास कर दिया जाता है। तो ये जो काम होता है इसमें कौन होते हैं? पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर्स ही तो इन्वॉल्व होते हैं इन सब के अंदर। और यूजुअली क्या होता है कि जब कोई भी बिल पास होना होता है तो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी के जो मेंबर्स होते हैं उनकी इंडिविजुअल ओपिनियन की जगह ना जो पॉलिटिकल पार्टी का ग्रुप ओपिनियन होता है उसी को फेवर करा जाता है। तो इसलिए हम कह रहे थे that political party do make laws for us. Legislature में हमारे लिए लॉज बनते हैं, हमने उन्हीं पॉलिटिकल पार्टी के कैंडिडेट्स को वोट डाल के अपने लिए लॉज बनाने को ही तो वहाँ पे भेजा है लेजिस्लेचर में। तो इसलिए political parties make laws for us. Legislature में बैठ के ये हमारे लिए क्या बनाते हैं? लॉज बनाते हैं। आगे मूव करते हैं हम parties form and run government. तो ये तो सबसे बेसिक है, डेफिनेशन में ही लर्न कर लिए थे गाइस हमने चार फंक्शन क्या थे पॉलिटिकल पार्टी। सबसे पहले क्या था, क्या डेफिनेशन हमारी? Political party is a group of people who come together to contest election. तो पहला फंक्शन वही हो गया, कॉन्टेस्ट इलेक्शन। सिमिलर आइडियोलॉजीज वाला सेकंड फंक्शन हो गया, यहाँ देख लो आप। एंड देन क्या था हमारा, जो form and hold power in the government, यानी कि गवर्नमेंट बनाने के लिए। और ये रहा हमारा fourth function, parties form and run government. Party क्या करती है, जब कोई पार्टी जीत जाती है तो क्या होता है, वो हमारी सरकार चलाती है। आगे मूव करते हैं अब हम, आगे के जो रोल्स है वो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि हमारा नेक्स्ट रोल है playing the role of opposition. तो पहले समझते हैं ऑपोजिशन क्या होता है। तो आपने देखा होगा जब ये इलेक्शंस होते हैं तो कोई एक पार्टी तो जीत जाती है, बट जो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी होती है यानी कि जो सेकंड नंबर पे आ जाती है उसको हम ऑपोजिशन की सीट दे देते हैं, वो ऑपोजिशन का काम करती है। और ऑपोजिशन का काम जो होता है हमारी डेमोक्रेसी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डेमोक्रेसी में क्या होता है, आपने देखा there is a system of check and balances. ऐसा नहीं है कि कोई अगर जीत गया तो अपनी मर्जी से सब कुछ करने लग जाएंगे, नहीं, हमेशा चेक करने के लिए, बैलेंस करने के लिए सिस्टम में होते हैं कुछ ना कुछ। तो वैसे ही हमारी रूलिंग पार्टी को चेक करने के लिए, नज़र रखने के लिए, अगर उनसे कोई गलती हो जाए तो वो जनता के सामने लाने के लिए, उन्हें क्रिटिसाइज़ करने के लिए हमारे पास ऑपोजिशन पार्टी होती है। तो ऑपोजिशन पार्टी का काम क्या होता है, जैसे रूलिंग पार्टी है, अगर रूलिंग पार्टी से कुछ एक ऐसी पॉलिसी बन जाए जो अच्छी नहीं है, रॉन्ग है, तो ऑपोजिशन पार्टी क्या करेगी, रूलिंग पार्टी को ओपनली क्रिटिसाइज़ करेगी कि इन्होंने ये गलत लॉ बनाया है। और क्या है, अगर कोई फेलियर हो जाए तो कोई भी फेलियर अगर रूलिंग पार्टी से होता है तो उसको जनता के सामने कौन लेकर आती है, ऑपोजिशन पार्टी। तो इससे बहुत ही एक बैलेंस सिस्टम बन जाता है। जो रूलिंग पार्टी है वो भी अपने काम को बहुत ध्यान से और सोच समझ के करती है, बिकॉज उन्हें पता है कि अभी अगला इलेक्शन आएगा और अगर वो कुछ गड़बड़ करेंगे, कुछ गलती करेंगे तो अपोजिशन पार्टी है जो उनको क्रिटिसाइज़ कर सकती है। तो इसीलिए ये एक बहुत ही ज़्यादा चेक एंड बैलेंस का सिस्टम प्ले करती है अपोजिशन पार्टी हमारे लिए, जिससे कि रूलिंग पार्टी अपने काम सही तरीके से करती रहे। अगर कोई भी गड़बड़ रूलिंग पार्टी, ऐसा तो नहीं है ना किसी से कोई गड़बड़ नहीं हो सकती, कुछ ना कुछ ऐसी पॉलिसी बन जाए, कोई ऐसा प्रोग्राम हो जाए जिसमें कुछ कमी हो, तो अपोजिशन क्या करती है, उसे क्रिटिसाइज़ करना स्टार्ट कर देती है। तो ये काम होता है हमारे अपोजिशन पार्टी का। और अपोजिशन पार्टी का काम क्या है मेनली, आप क्या कहो, मिस्टेक्स निकालना। किसकी, रूलिंग पार्टी की। अगर अब आपके पास कोई आपकी मिस्टेक निकालने वाला हो तो आप भी अपना काम ध्यान से करोगे कि पता है छोटी सी गड़बड़ करी तो मेरी मिस्टेक निकालने को ही आ जाएगा। अभी अगले इलेक्शन भी तो आएंगे, तो इसीलिए रूलिंग पार्टी भी अपना बहुत ध्यान से काम करती है, because they know they are having opposition. तो अपोजिशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारी डेमोक्रेसी में। अब आगे मूव करते हैं अपने नेक्स्ट फंक्शन पे, party shape public opinion. Public का ओपिनियन समझ गए, हमारे दिमाग में क्या चल रहा है, हमारा ओपिनियन। तो आपने कई बार ऐसा देखा होगा कि जो कुछ भी Political Parties कहती हैं करती हैं वो, वो पूरे लोग उन-, उसी के बारे में बात करने हैं। जैसे सपोज करो कि एक Political Party कोई लीडर आके कहने लग जाए अरे बहुत महंगाई बढ़ी है, बहुत महंगाई बढ़ी है, तो आपके आसपास में आप देखोगे सब लोग महंगाई महंगाई पे बात करने लगते हैं। कोई कह रहा है बहुत करप्शन है, अगर कोई Political Party है, कोई लीडर है, अगर वो जो है ऐसे कहने लग जाए कि बहुत करप्शन बढ़ रहा है, कोई वो मूवमेंट लॉन्च कर दे, तो क्या होता है हमारे आसपास में सब लोग जो है करप्शन पे बात करना शुरू कर देते हैं। तो यही चीज़ होता है, Political Parties जो है जनता का ओपिनियन जो है उसको शेप करती हैं, ठीक है। तो Political Parties shape the public opinion. अब उनके पास ये करने के लिए काफ़ी तरीके होते हैं, जैसे कि parties have lack of members and activist spread all over the country. हर एक पार्टी के पास अलग-अलग एक्टिविस्ट हैं, एक्टिव मेंबर्स हैं, फॉलोअर्स हैं, तो उनके थ्रू वो जो है किसी ना किसी मुद्दे पे जो है पब्लिक ओपिनियन शेप कर देते हैं। Many of the pressure groups, आपने प्रेशर ग्रुप्स का नाम सुना है? प्रेशर ग्रुप्स क्या होती हैं? जैसे कि ये नॉन गवर्नमेंटल होती है, ठीक है। प्रेशर ग्रुप होता है मतलब कि ये ग्रुप है, बट ये Political Party नहीं होती है। क्यों नहीं होती? क्योंकि ये इलेक्शन में कंटेस्ट नहीं करती हैं। तो कई बार ऐसे भी होता है Political Parties के अपने अपने प्रेशर ग्रुप होते हैं, एक्सटेंशंस होते हैं इनके। तो जो प्रेशर ग्रुप बोलता है वो भी जो है एक तरीके से पब्लिक ओपिनियन जो है लोगों का फॉर्म करता है। जैसे कोई प्रेशर ग्रुप है, वो कह रहा है अरे बहुत महंगाई बढ़ी है, बहुत महंगाई बढ़ी है, तो लोग भी कहने लगे कि महंगाई बढ़ी है। और कई बार ऐसा होता है कि प्रेशर ग्रुप्स किसकी एक्सटेंशन होती है, Political Parties के कहने पे ही ये सब करती हैं। नेक्स्ट आप मान लो party sometimes also launch movement for the resolution of problems faced by people. अब कई बार मैंने आपको कहा ना मूवमेंट लॉन्च कर देती है अलग अलग Political Parties कि अरे ये गलत हो रहा है हमारी सोसाइटी में, अरे बहुत करप्शन हो रहा है, किसी Political Party ने मूवमेंट लॉन्च कर दिया, तो उससे लोगों का ओपिनियन बनता है, लोगों को जागरूक होते हैं लोग, अच्छा समझ में आता है लोगों को, अच्छा करप्शन चल रहा है, तो फिर लोग उसके बारे में बात करने लगते हैं और उससे ओपिनियन फॉर्म हो जाता है। महंगाई बढ़ रही है, अलग-अलग मुद्दों के ऊपर जो है मूवमेंट्स लॉन्च करती है अलग-अलग Political Parties और इससे वो जनता का ओपिनियन शेप करती हैं, ठीक है। तो आगे बात करते हैं अब हम अपने नेक्स्ट रोल की, that is accessing the government scheme. Parties provide people access to government machinery and welfare scheme implemented by the government. तो ये तो होता ही है, जो रूलिंग पार्टी बनती है हमारी वो हमारे लिए अलग-अलग स्कीम्स बनाती है जिससे हमारा वेलफेयर हो, और प्लस जो है हमारे को जो है जो Political Parties होती है वो एक ज़रिया दे देती है पहुंचने का, कहाँ तक, एडमिनिस्ट्रेटिव या गवर्नमेंट लेवल तक। अब कई बार आपने देखा होगा कि अगर आपको कोई अपना काम कराना है, कोई आपका कुछ ऑफिशियल वर्क है, तो आप लोग सोचोगे कि किसी गवर्नमेंट ऑफिस में किसी गवर्नमेंट ऑफिसर जाने से अच्छा जो है मेरी जो मोहल्ला है या मेरी जो लोकेलिटी है उसमें कोई अगर लोकल पार्टी के लीडर होंगे, पहले आप उनसे जाके रिक्वेस्ट कर लोगे कि आप मेरा ये काम करवा दो। तो ये नॉर्मली में देखा जाता है, ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है Political Parties. वो गवर्नमेंट की मशीनरी को एक्सेसिबल कर देती है ऑर्डिनरी सिटीजन पे। आपको ईजी लगता है, बात करना आसान लगता है, अपनापन सा लगता है। किससे? लोकल Political Party के लीडर से। आप जाके उन्हें अपनी प्रॉब्लम बताते हो कि वो मेरी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देंगे। तो ये काम भी जो है Political Parties प्ले करती है, एक्सेसिंग द गवर्नमेंट स्कीम्स, लोगों तक गवर्नमेंट की स्कीम्स और वेलफेयर प्रोग्राम को पहुंचाती है, ठीक है। देखो आप यहाँ लिखा है for an ordinary citizen it is Easy to approach political party leader than a government officer. Government officer के पास तक पहुंचने से आसान है किसके पास, किसी लोकल Political Party के लीडर तक पहुंचने तक। That is why they feel close to parties even when they do not fully trust them. चाहे ट्रस्ट नहीं करते हो बट क्लोजनेस फील करते हैं। Parties have to be responsive to peoples and political parties लोगों की नीड को रिस्पॉन्स करती है। पता है उन्हें वोट तभी मिलेंगे कब, जब वो लोगों की नीड को रिस्पॉन्स देंगी, ठीक है। Otherwise people can reject those parties in the next election. और अगर कोई रिस्पॉन्स नहीं देगा, जैसे कि आप जा रहे हो किसी लीडर के पास और आपको सही से रिस्पॉन्स नहीं दे रहे, तो क्या होगा, आप अगली बार उन्हें वोट नहीं दोगे। तो इसलिए Political Parties भी क्या करती है, वो लोगों का विश्वास जीतने के लिए उनकी हेल्प करती है। तो विद दिस हमने सारे फंक्शंस पढ़ लिया हमने Political Party के। अब हमारा एक नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, what is Political Party.
Necessity of the
तो क्या ज़रूरत है हमें Political Parties की? फिर से यही क्वेश्चन आ गया है। तो यहाँ पे आप सिंपली ये बोलोगे दैट हमने अभी अभी Political Parties के फंक्शंस पढ़े, इतने सारे फंक्शंस हैं Political Parties के, ये फंक्शंस ये परफॉर्म करती है, इसलिए Political Parties ज़रूरी हैं। बट नहीं, इसके अलावा और भी काफ़ी रीज़न है जिनको हम सोच सकते हैं ये कहने के लिए that why political parties are necessary. तो देखो हमारे को जो है ना बहुत डिटेल में इस चीज़ को बताया गया है कि आप इमेजिन करो इस चीज़ को कि क्यों मॉडर्न डेमोक्रेसीज में, यानी कि आज के समय पे, जहाँ मैंने कहा सौ साल पहले बहुत कम कंट्री थी जहाँ Political Party थी, और आज यहाँ पे बहुत कम ऐसी होंगी जहाँ Political Parties नहीं है। तो ये क्यों है? इसका रीज़न यही नहीं है कि Political Parties इतने सारे फंक्शन परफॉर्म करती है, इसका और भी बहुत रीज़न है जिनको अभी मैं आपको डिटेल में समझाती हूँ। तो हमारे को जो है हमारी बुक में एक सिचुएशन इमेजिन करवाई है, हमें बोला है कि आप इमेजिन करो कि जो है Political Parties नहीं है, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जो है वो इलेक्शन में खड़े हो रहे हैं, तो क्या होगा। तो आप सपोज करो अगर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जो है वो खड़े होने लग गए इलेक्शन में, यानी कि कोई Political Party नहीं है, कोई भी एक लोकेलिटी में से खड़ा हो गया, जैसे कि जस्ट इमेजिन ये तीन जोन्स है, ये एक लोकेलिटी है, ये एक लोकेलिटी है, ये एक लोकेलिटी है, यहाँ से कैंडिडेट खड़ा हो गया, यहाँ से कैंडिडेट खड़ा हो गया, यहाँ से कैंडिडेट खड़ा हो गया, और ये कैंडिडेट ए जो था ये जीत गया। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, कोई Political Party तो नहीं जीती है ना, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जीता है। और अगर कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जीतेगा तो कोई भी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो है कोई प्रोमिसेस नहीं कर पाएगा, कोई मेजर पॉलिसी डिसीजन नहीं ले पाएगा। हर एक को क्या होगा, अपनी लोकेलिटी के लिए। अब अगर ए जीतेगा तो उसको क्या होगा कि मैं अपनी लोकेलिटी को अच्छा बनाऊँ, मैं अपनी लोकेलिटी के लिए जो है डिसीजंस लूँ। बट सरकारें ऐसे नहीं चलती है, हमारे को खाली अपने देश के एक हिस्से का, एक शहर का, एक स्टेट का नहीं सोचना होता है, मेजर पॉलिसी डिसीजंस के लिए पूरे देश को साथ में लेके चलना पड़ता है। तो इसलिए अगर इस तरीके से इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स जीतने लग जाएंगे तो क्या होगा, कोई भी मेजर पॉलिसी डिसीजन लिया ही नहीं जाएगा। तो इस चीज़ को अच्छे से हमें बुक में समझाया गया है। Every candidate in the election will be independent, so no one will be able to make any promises to the people. कोई मेजर पॉलिसी चेंज के लिए कोई प्रॉमिस नहीं कर पाएगा। अब ये ए को तो इस लोकेलिटी के बारे में पता, उसे इन दोनों लोकेलिटी के बारे में पता ही नहीं है, वो ना ही इनको कोई प्रॉमिस करेंगे, ना ही कोई मेजर डिसीजन ले पाएंगे। द गवर्नमेंट में भी फॉर्म, गवर्नमेंट तो बन जाएगी बट सब कुछ कैसा रहेगा, अनसर्टेन सा रहेगा। Elected representative will be accountable to their constituency. Simple सा इमेजिन करो ना, ए बी सी तीनों खड़े हुए थे, ए जीत गया बट फिर भी ए क्या करेगा, अपनी लोकेलिटी के लिए काम करेगा, दूसरी लोकेलिटी के लिए ज़्यादा काम नहीं करेंगे, ठीक है। But no one will be responsible for how, and कोई भी रिस्पॉन्सिबल ही नहीं होगा, सब अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी से जीते हुए अलग-अलग कैंडिडेट्स होंगे, सब अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए काम करेंगे, कोई भी कंट्री का एज अ होल लेके काम करने के लिए रेडी नहीं होगा। तो इसीलिए हमारे को समझ में आता है that political parties are important for us. और हमारे को एक और एग्जाम्पल दे रखा है नॉन पार्टी बेस्ड इलेक्शन, जो कहाँ पर होते हैं, पंचायत सिस्टम पे होते हैं, यानी कि गाँव में होते हैं। वैसे तो कहा जाता है कि जो गाँव है, पंचायती सिस्टम है, वहाँ पे कोई पार्टीज़ नहीं होती है, बिना पार्टीज़ के इलेक्शन होते हैं। बट अगर आप पंचायती सिस्टम में जिस तरीके से इलेक्शन होते हैं उसको समझोगे तो आपको लगेगा दैट ये लोग Political Parties अपनी नहीं बनाते, तो अपने आप को ग्रुप्स में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो विलेज लेवल पे क्या होता है दैट फॉर्मली, यानी कि फॉर्मली यानी कि ऑफिशियली कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं होती है विलेजेस में, बट क्या करते हैं अलग-अलग विलेजेस ना अपने ग्रुप्स बना लेते हैं। जैसे कि ये विलेज है, ये विलेज में ना अपने अपने लोग ग्रुप बना लेते हैं, एक दो तीन ग्रुप बन गए, ग्रुप बढ़ गए। ग्रुप को क्या बोल दिया जाता है, फैक्शन बोल दिया जाता है। ग्रुप्स को फैक्शन भी बोलते हैं हम। ये अलग-अलग एक ही विलेज में क्या करते हैं, एक विलेज जो है स्प्लिट कर लेता है खुद को दो, दो से तीन, तीन से चार ग्रुप्स के अंदर अलग-अलग ग्रुप बन गए। और हर एक ग्रुप अपना एक पैनल भेजता है। पैनल ऑफ कैंडिडेट मतलब कि हर ग्रुप ने, इस ग्रुप ने चार कैंडिडेट भेजे, इस ग्रुप ने चार, इस ग्रुप ने चार, इस ग्रुप ने चार कैंडिडेट भेजे, और फिर वोटिंग होती है और कोई एक ग्रुप का पैनल जो है वो जीत जाता है। तो यहाँ पे Political Parties नहीं है, बट फिर भी आप देखो ग्रुपिंग हुई है। पॉलिटिकल पार्टी क्या है, पॉलिटिकल पार्टी भी तो group of people that come together होती है। अब यहाँ पे भी जो विलेजर्स ने अपना ग्रुप बनाया, कुछ सेम सोच के लोग इकट्ठे आके उन्होंने कोई कैंडिडेट चूज करके निकाले होंगे। तो पंचायती सिस्टम में भी ऐसा ही होता है, दो वहाँ नॉन पार्टी इलेक्शंस होते हैं, बट फिर भी आप देख सकते हो कि Political Parties नहीं होती तो जो है विलेजर्स खुद को ही अलग-अलग ग्रुप्स में डिवाइड कर लेते हैं और उस बेसिस पे हमारे इलेक्शंस हो जाते हैं। और ऐसे ही तो पॉलिटिकल पार्टी बेस्ड इलेक्शन में होता है, हमारे पास इतनी सारी पार्टीज होती हैं, वो अपने पैनल ऑफ कैंडिडेट्स भेजते हैं, उनको हम वोट डाल देते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हो कि Political Parties बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडिपेंडेंट कैंडिडेट का सीन हमने देख लिया कि अगर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जीतेंगे तो वो कोई मेजर डिसीजन नहीं ले पाएंगे, देश के भले के लिए कुछ नहीं हो पाएगा और सब कुछ अनसर्टेन रहेगा, सब अपनी अपनी लोकेलिटी का सोचेंगे। अब अगर हम बात करें कि अरे पंचायत में तो नॉन पार्टी बेस्ड इलेक्शन होता है, तो अगर हम ग्राउंड लेवल पे जाके देखें तो पंचायत में पार्टी बेस्ड इलेक्शन नहीं होता, बट ग्रुप बेस्ड इलेक्शन तो होते हैं। गांव वाले खुद को ही अलग-अलग ग्रुप्स में बांट लेते हैं और अपने अपने कैंडिडेट निकालते हैं और फिर उनमें से चूज़ करके सरकार बनती है। तो एक तरीके से पार्टी सिस्टम ही हो गया है ये। तो जो है इसीलिए हम कह सकते हैं the rise of political party is directly linked to the representative democracies. तभी जैसे जैसे डेमोक्रेसी इंक्रीज हो रही है ना, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी पूरे वर्ल्ड में, वैसे वैसे Political Parties की इंपॉर्टेंस इंक्रीज हो रही है। रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी तो पता है ना आपको क्या होती है डेमोक्रेसी, कि हम लोग जो है अब देखो इतने बड़े बड़े देश होते हैं, इंडिया कितना बड़ा है, कितनी सारी पॉपुलेशन है। अब डायरेक्ट डेमोक्रेसी तो प्रैक्टिस नहीं हो सकती है ना कि अगर एक लॉ बनना है, अच्छा ठीक है लॉ बनना है कि गर्ल्स एजुकेशन को प्रमोट किया जाए, तो उसके ऊपर डायरेक्टली तो कोई वोट नहीं कर सकते ना, कितने लोगों से आप वोटिंग करा लोगे, नहीं हो सकता। डायरेक्ट डेमोक्रेसी बहुत पहले ज़माने में होती थी, वहाँ लोग डायरेक्ट वोट करते थे। अब डायरेक्ट डेमोक्रेसी पॉसिबल नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है हर कंट्री की, तो इसलिए अब रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी आ गई। रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी में क्या होता है, हम अपने लीडर्स चूज़ करते हैं। जैसे अभी रिसेंटली जब हमारे इलेक्शन हुए थे तो आप लोगों ने क्या करा था, आपने मोदी जी को चुना एज योर प्राइम मिनिस्टर और वो अब हमारे डिसीजन लेते हैं। स्टेट लेवल पे आप अपने सीएम चूज़ करते हो, वो आपके लिए डिसीजन लेते हैं। तो इसीलिए आज के समय पे क्या पॉसिबल है, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी पॉसिबल है। रिप्रेजेंटेटिव कौन, जिनको आपने वोट डाल के चुना है, वो आपके लिए डिसीजन ले रहे हैं, वो आपके लिए फंक्शंस परफॉर्म कर रहे हैं। तो रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी में Political Parties बहुत ज़रूरी है। Why? Because there are so such a big society, इतनी बड़ी सोसाइटी है, लोगों के इतने सारे व्यूज़ हैं, सबके अलग-अलग सोच विचार और मांगे हैं, सबकी अलग-अलग मांगे हैं। तो इसीलिए Political Parties, अभी ऊपर मैंने आपको फंक्शन में भी बताया था, political party multitude of opinions को ग्रुपिंग करने का काम करती है। ये हमें बुक में लाइन वाइज भी बता रखा है। As societies became large and complex, कितनी बड़ी पॉपुलेशन है इंडिया की, जितनी बड़ी पॉपुलेशन उतने लोग, उतने लोगों की मांगे, उतने लोगों के सोच विचार, उतने ओपिनियंस, तो लार्ज और कॉम्प्लेक्स हो गई है सोसाइटी। तो इसलिए वी नीड सम एजेंसी, किसी एक एजेंसी की हमें ज़रूरत है to gather different views on various issues, जो हमारे व्यूज़ को गैदर कर पाए और गवर्नमेंट को प्रेजेंट कर पाए और उस पर लॉज और पॉलिसी बना पाए। तो इसलिए we need political parties. Independent candidate ये काम नहीं कर सकते हैं कि वो इतने सारे व्यूज़ एंड ओपिनियंस को ग्रुपिंग कर पाए, सबकी बात समझ में नहीं। बट अगर एक पॉलिटिकल पार्टी होगी, एक ग्रुप बन के काम होगा तो काम आसान होगा। They need some ways to bring various representative together so that responsible government could be made. और Political Parties क्या करती हैं, अलग-अलग जो है जगहों से अलग-अलग रिप्रेजेंटेटिव्स, रिस्पॉन्सिबल रिप्रेजेंटेटिव्स को गैदर करती हैं जो हमारे लिए सरकार बनाते हैं। तो आई होप अब आप समझ चुके होंगे why political parties are necessary. अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, how many parties should we have. कितनी Political Parties होनी चाहिए, सूटेबल क्या है, कितनी होनी चाहिए एटलीस्ट Political Parties. तो वैसे अगर हम देखें गाइस तो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी बना सकता है हमारी कंट्री में, तो we are free to make our political party. आप और मैं मिलके अपनी एक पॉलिटिकल पार्टी बना सकते हैं। बट अगर हम देखें जो 750 Political Parties है आज के समय पे, मोर देन 750, आप यहाँ देख सकते हो, more than 750 parties are registered with election commission. याद रखना किसके पास, इलेक्शन कमीशन के बाद 750 से भी ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टी जो है रजिस्टर्ड है। बट क्या अब ये सब इलेक्शन में कंटेस्ट करती हैं, सब जीतती हैं? नहीं, इनमें से कुछ ही होती हैं जिनमें रियल पावर होती है, अच्छी क्षमता होती है, अच्छा सपोर्ट होता है, जो रियलिटी में हर इलेक्शन में कंटेस्ट करती हैं और उनके जीतने के फेयर चांसेस होते हैं। तो वो पार्टीज़ कौन सी होती है जिनमें पावर है जीतने की, इलेक्शन में खड़े होने की और सरकार बनाने की, वो पार्टीज़ को बोल दिया जाता है मेजर पार्टीज़ या इफेक्टिव पार्टीज़। तो इसलिए अब हमें ये डिस्कस करना है कि एक कंट्री में कितनी मेजर और इफेक्टिव पार्टीज़ होनी चाहिए। तो देखो हमें बहुत सिंपली यहाँ पे one party, two party and multi party system का कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करा गया है।
और यहाँ पे हमारा यही क्वेश्चन है, how many major parties are good for a democracy, यानी कि एक डेमोक्रेसी में कितनी मेजर पार्टीज होनी चाहिए। तो सबसे पहले आता है वन पार्टी सिस्टम, जहाँ पे बोला जा रहा है कि खाली एक पार्टी है, मेजर एक ही पार्टी है। तो ये ऐसा सिस्टम कौन सा होता है? वन पार्टी सिस्टम की डेफिनेशन अगर आपको लर्न करनी हो तो the system where only one party is allowed to control and run the government. Simple C line, control and run, ये दोनों वर्ड्स को यहाँ चिपका लो। जो दोनों वर्ड्स हैं इनको आपको याद रखना है डेफिनेशन फॉर्म करने के लिए। तो वन पार्टी सिस्टम कौन सा हुआ? One party system is a system in which only one political party is allowed to control and run the government. एक ही पार्टी को अलाउड है सरकार चलाने के, उसे कंट्रोल करने की और बनाने की। अब ऐसा सिस्टम कहाँ पे? ऐसा सिस्टम देखो चाइना में है। और ये नहीं है कि अलाउड नहीं है, अगर हम लीगली बात करें तो अलाउड है लोगों को अपनी पॉलिटिकल पार्टी बनाना, कहाँ? चाइना में। बट जो इलेक्टोरल सिस्टम है, जो पूरा ऐसा कुछ फ्री एंड फेयर नहीं है, अलाउड होने के बाद भी जो है इतना ज़्यादा अनफेयर मीन्स का यूज़ करा जाता है दैट कोई और पॉलिटिकल पार्टी कभी आ ही नहीं पाती है। तो China is what? China is one party system. अब तुम खुद सोचो, क्या ये वन पार्टी सिस्टम जो है ये फेयर चांस प्रोवाइड कर रहा है? क्या सही है ये? तो नहीं, ऑफकोर्स हमारी डेमोक्रेसी के लिए वन पार्टी सिस्टम सही नहीं है, क्योंकि ये फेयर चांसेस जो है वो प्रोवाइड नहीं कर रहा है और ये सिस्टम जो है वो रूलिंग पार्टी को बहुत ज़्यादा अथॉरिटेटिव बना देता है। इसको आप डेमोक्रेसी थोड़ी कह सकते हो, ये बहुत ही ज़्यादा अथॉरिटेटिव सिस्टम होता है। एटलीस्ट अगर आपको डेमोक्रेसी कहनी है तो एटलीस्ट दो पार्टी तो होनी ही चाहिए। तो अब आता है हमारा second system, that is two party system. अब टू पार्टी सिस्टम में क्या होता है, नाम सुन के ही समझ में आ रहा है, दो मेजर पार्टीज होती हैं। तो यस, टू पार्टी सिस्टम कौन सा है? The system in which power usually changes between two main parties is called two party system. यानी कि टू पार्टी सिस्टम में क्या होता है कि यूजुअली जब इलेक्शन होते हैं ना, तो या एक पार्टी जीतती है या दूसरी, दोनों में से कोई एक जीतती है। ऐसा नहीं है कि बाकी पार्टीज होती नहीं है, अदर सेवरल मेजर छोटी मोटी पार्टीज होती हैं, वो इलेक्शन में खड़ी भी होती है बट कभी भी जीत नहीं पाती हैं। जीतती हमेशा ए और बी में से ही है, समझे? टू पार्टी सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जहाँ पे ए पार्टी है, बी पार्टी है, C D E F G भी है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, है बट हमेशा या तो ए जीतती है या बी जीतती है। और ये जो C D E F G है इनको बहुत कम कम सीट्स मिलती है, ओनली फ्यू सीट्स इन्हें मिलती है। तो यहाँ पे जो है सीरियस चांसेस किसके पास है? पार्टी और पार्टी बी के पास ही होती है जीतने के। तो अब इस सिस्टम को तुम कैसा कहोगे? ये सिस्टम एटलीस्ट वन पार्टी से तो बेटर ही है, वी अंडरस्टैंड, एक से भले दो, दो चॉइसेस तो है मेजर पार्टीज की। एंड ये सिस्टम कहाँ पे है? यूएसए एंड यूके, दोनों में ये सिस्टम पाया जाता है, यूएसए में भी और यूके में भी। तो समझ में आ गया आपको टू पार्टी सिस्टम। तो इस सिस्टम को हम सेकंड नंबर पे रखते हैं कि ठीक है चलो डेमोक्रेसी के लिए ये कुछ बेटर है, वन पार्टी से बेटर है। अब लास्ट आता है हमारा कौन सा? मल्टी पार्टी सिस्टम। नेक्स्ट आता है हमारा मल्टी पार्टी सिस्टम। नाम से ही समझ में आ रहा है, जहाँ पे दो से ज़्यादा पार्टीज होंगी, मल्टी पार्टी होगी। Multi party system is very common and very famous in India.
हमारे यहाँ पे देयर आर मेनी पार्टीज़ जिनके पास जो है फेयर चांस होता है जीतने का इलेक्शन में। हमारे पास बीजेपी भी है, कांग्रेस भी है, बीएसपी भी है, सबके पास इलेक्शन के टाइम पे फेयर चांस होता है जीतने का। तो दो पार्टी सिस्टम में क्या था, मैंने आपको क्या बताया था, पार्टी ए और बी है, दोनों में ए और बी में से ही कोई एक जीतता है। सी डी ई एफ जी होती है बट वो जीतती नहीं है। बट मल्टी पार्टी सिस्टम में ऐसा नहीं है, A B C D E हर एक पे जो है फेयर चांस होता है जीतने का और जो है सरकार बनाने का। और अगर मेजोरिटी गेन करके नहीं जीतती है तो अलायंस फॉर्मेशन हो जाता है। अब ये अलायंस मतलब क्या होता है गाइस, गठबंधन। आपने देखा भी होगा जब कभी भी जो है मेजोरिटी की सरकार नहीं बनती है तो कई बार जो है मेजर पार्टीज़ बाकी पार्टीज़ के साथ फ्रेंडशिप कर लेती हैं, अलायंस फॉर्म कर लेती है सरकार बनाने के लिए। सपोज़ करो आप एक इस सिचुएशन को, यानी कि मेजोरिटी के लिए जो है, मैं एक बहुत हाइपोथेटिकल से आपको सिचुएशन दे रही हूँ, मेजोरिटी यानी कि सरकार बनाने के लिए मेजोरिटी आपको कितनी चाहिए, टेन सीट्स आपको चाहिए थी, बट हमारे पास जितनी पार्टी थी ए बी सी डी, इनमें से किसी ने भी मेजोरिटी गेन नहीं करी, किसी पे भी टोटल नंबर ऑफ टेन नहीं हुआ था।
तो ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, सेवरल पार्टीज इकट्ठी आ जाती है, यानी कि ए बी सी अपना अलायंस बना लेती है, तीनों अपनी जो वोट्स होते हैं, अपनी सीट्स होती है उसको मिक्स कर लेती है, मर्ज कर लेती है एंड फिर इकट्ठे मिलकर सरकार बना लेती है। इस चीज को बोला जाता है अलायंस फॉर्मेशन। अलायंस मतलब गठबंधन। हो गए। मल्टी पार्टी सिस्टम वो सिस्टम है जहाँ पे दो से ज्यादा पार्टीज के पास फेयर चांस है जीतने की और अगर मेजॉरिटी से नहीं जीती है तो अलायंस फॉर्म करके ये अपनी सरकार बना लेती है। दो फेमस अलायंस सिस्टम के बारे में आपको पता भी होना चाहिए हमारी कंट्री के, UPA and NDA and left front. UPA की full form United Progressive Alliance, NDA की फुल फॉर्म नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस यानी कि BJP and all other members. UPA की यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस की मेजर पार्टी कौन सी हमारी कांग्रेस है and all other ones, and left front is also one alliance in India. तो जब कभी भी हमारे मेजॉरिटी की सरकार नहीं पहले बनती थी तो क्या होता था, अलायंस फॉर्मेशन के थ्रू सरकारें बन जाती थी। अब इसके काफी मेरिट्स भी हैं और काफी डिमेरिट्स भी हैं। डिमेरिट्स इसका बेसिकली यही होता है कि कई बार मल्टी पार्टी सिस्टम में इंस्टेबिलिटी हो जाती है, डिसीजन मेकिंग काफी लेट हो जाती है, यानी कि बहुत धीरे धीरे जो है सबसे बातचीत विचार करे जाते हैं, इतनी पार्टीज हैं, सब पार्टीज इलेक्शन के टाइम पे भी कैंपेन्स होते हैं, ऑल दैट, कई बार इंस्टेबिलिटी का माहौल हो जाता है, डिले होते हैं। But multi party system is so far the best system, क्योंकि जितनी भी लार्ज सोशल ज्योग्राफिकल जितना डाइवर्स हमारा इंडिया है उतनी ही डाइवर्सिटीज हमारे पास शो करने के लिए हमारी Political Parties है जो सबकी ओपिनियन को जो है अपने अंदर समा लेती है। समझ रहे आप कि जितने आपने लिखा ना India is land of cultural diversity, हमारी इतनी डाइवर्स कल्चर, इतनी लैंग्वेजेस है, इतने लोगों के एस्पिरेशनल डिमांड्स है, तो ये सारी मल्टी पार्टीज हमारी एस्पिरेशनल डिमांड्स को जो है शो कर देती है, फुलफिल कर देती है। एंड ये जो
एंड ये जो सिस्टम होता है ये पब्लिक ओपिनियन को और इंटरेस्ट को सबसे अच्छा पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन देता है। तो अब जो है हमारे पास एक मेजर क्वेश्चन आता है, विच इज़ बेटर, यानी कि कौन सा बेटर है, मल्टी पार्टी बेटर है या फिर जो है बाई पार्टी बेटर है, मतलब कौन सा सिस्टम सबसे अच्छा है कंट्री के लिए। तो देखो इसका आंसर क्या है, this is not a very good question, ये एक अच्छा क्वेश्चन नहीं है। कोई भी कंट्री जो है वो चूज़ नहीं करती है कि हम कौन सा पार्टी सिस्टम रखेंगे। पार्टी सिस्टम जो है धीरे धीरे इवॉल्व होते हैं कंट्रीज़ के अंदर, based on the nature of the society, कैसी सोसाइटी है, अगर सोसाइटी को ज़्यादा Political Parties की ज़रूरत है उनका व्यूज़ रिप्रेजेंट करने के लिए तो ज़्यादा Political Parties ऑटोमेटिकली बन जाती हैं। सिस्टम ऑफ इलेक्शन पे डिपेंड करता है, हिस्ट्री ऑफ पॉलिटिक्स पे कि पहले ज़माने से क्या होता आ रहा है एंड रीजनल पॉलिटिक्स कैसा चलता आ रहा है और कितना रीजनल डिवीजन है उस पर डिपेंड करता है कि किस टाइप का पार्टी सिस्टम रहेगा किसी एक कंट्री के अंदर।
यानी कि डिवीजन।
किसी भी एक कंट्री में हम ये नहीं कह सकते कि ये पार्टी सिस्टम बेस्ट है तो इसको अडॉप्ट कर लेते हैं, नहीं। बहुत सिंपल लैंग्वेज में हमें बुक में बता रखा है दैट जो है ये पार्टी सिस्टम जो होते हैं ना, ये धीरे धीरे गाइस इवॉल्व करते हैं। Each country develops a party system that is condition by its special circumstance. Her country के अलग सर्कमस्टेंस है, तो अपने हिसाब से एक कंट्री में जो है एक पॉलिटिकल सिस्टम, एक पार्टी सिस्टम जो है वो जन्म लेता है, समझ गए, अपने आप इवॉल्व होता है धीरे धीरे। जैसे अगर हम इंडिया की बात करें, हमारे यहाँ सोशल एंड जोग्राफिकल डाइवर्सिटी बहुत सारी है, इतने अलग अलग लैंग्वेजेस बोलने वाले लोग हैं, सबके अलग अलग ओपिनियन है, तो उन सब ओपिनियंस को ग्रुप करने के लिए, उनको जो है रिप्रेजेंटेशन देने के लिए अलग अलग Political Parties बनी और इन Political Parties ने कंटेस्ट करा इलेक्शन में, और इनको फेयर चांस जीतने की क्यों मिली, क्योंकि there is regional and social diversion, ठीक है। तो इसलिए ये आंसर आपको याद रखना है कि कोई भी बेस्ट नहीं होता है पॉलिटिकल पार्टी का सिस्टम, हर एक कंट्री अपना सिस्टम जो है खुद से इवॉल्व कर लेती है धीरे धीरे। No system is ideal for all countries and all situation. ऐसा नहीं है कि हम किसी कंट्री पे जाके कोई सिस्टम लगा देंगे कि अच्छा यहाँ टू पार्टी सिस्टम चलाओ अच्छा होगा तो वो उसके लिए आइडियल होगा, नहीं, जो कंट्री खुद से अडॉप्ट करती है वो उसके लिए बेस्ट होता है। तो आई होप आप तीनों समझ गए होंगे। वन पार्टी सिस्टम में एक पार्टी होती है, एक ही पार्टी जो है जीतती है इलेक्शन को और वही रन करती है हमारी गवर्नमेंट को। कहाँ पे है ये, अभी चाइना में है ये सब। फिर आपने पढ़ा बाई पार्टी सिस्टम, जिसको टू पार्टी सिस्टम भी बोला जाता है। ये कहाँ है, यूएसए एंड यूके में है। यहाँ पे दो से ज़्यादा पार्टीज इलेक्शन में कंटेस्ट तो करती हैं बट जीतती दो ही हैं, दोनों में से कोई एक ही जीतती है हर बार, या ए जीतेगी या बी जीतेगी। एग्जाम्पल मैंने आपको ऐसे लर्न करने को कहा है। फिर हमने पढ़ा मल्टी पार्टी सिस्टम, यहाँ पे दो से ज़्यादा Political Parties के पास फेयर चांस होता है इलेक्शन में पार्टिसिपेट करने का और जीतने का भी। एंड अगर जो है कोई Political पार्टी मेजोरिटी से नहीं जीतती है तो अलायंस फॉर्मेशन होके जो है मल्टी पार्टी सिस्टम में सरकारें बन जाती हैं। मल्टी पार्टी सिस्टम का एग्जाम्पल इंडिया। ये काफ़ी स्टेबिलिटी नहीं लेकर आता है कंट्री में, इंस्टेबिलिटी लाता है, डिसीजन मेकिंग देर हो जाती है, बट फिर भी ये सबसे बेस्ट है क्योंकि ये फेयर चांस देता है किसको, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन को और लोगों के व्यूज़ को। एंड लास्ट में हमने क्या पढ़ा कि सबसे बेस्ट अगर हमसे पूछो कौन सा सबसे आइडियल है, कौन सा पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम आइडियल है, तो हमें सिंपल क्या बोला है कि ये अच्छा क्वेश्चन नहीं है। पॉलिटिकल पार्टी का जो सिस्टम है वो एक कंट्री जो है over a long period of time evolve करती है, तो हर कंट्री के लिए अलग होता है पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम आइडियल, तो धीरे धीरे जो है कंट्रीज़ उन्हें इवॉल्व कर दिया। तो विद दिस हमारे इंडिया के लिए सबसे बेस्ट कौन सा है, मल्टी पार्टी सिस्टम है, ये चीज़ हम समझ चुके हैं। अब आगे बात करते हैं हम डिफरेंट डिफरेंट Political Parties के बारे में। तो सबसे पहले पढ़ेंगे नेशनल पार्टीज़ क्या होती है, फिर रीजनल पार्टीज़ क्या होती है and so on. Okay guys, तो अपने नेक्स्ट टॉपिक पे मूव करते हैं, दैट इज पार्टीज़। यहाँ पे हमें national parties and state parties के बारे में बहुत डिटेल में पढ़ाया जाएगा। तो जितनी भी फेडरल डेमोक्रेसीज होती है, फेडरलिज्म मतलब पता है, फेडरल डेमोक्रेसी मतलब एक ऐसी डेमोक्रेसी जहाँ पे दो लेवल्स की गवर्नमेंट होती है, स्टेट लेवल की भी और सेंट्रल लेवल की भी। तो ज़्यादातर फेडरल डेमोक्रेसीज में एक नहीं दो टाइप की पार्टीज़ देखी जाती है, एक होती है नेशनल पार्टी और एक होती है स्टेट पार्टी। अब नेशनल पार्टी कौन सी होती है, जो कंट्री वाइड होती है, यानी कि पूरे कंट्री में चल रही होती है। और कई बार ये जो नेशनल पार्टीज़ होती हैं इनकी स्टेट्स में भी यूनिट्स होते हैं। जैसे आप बीजेपी देखो, बीजेपी सेंटर में रूल कर रही है, बीजेपी एक नेशनल पार्टी है, बट ऐसा नहीं है कि स्टेट्स में नहीं होती, कई स्टेट्स में बीजेपी की गवर्नमेंट है, स्टेट्स में भी होती है ये। तो ऐसा ही होता है, कई नेशनल पार्टीज जो होती है कंट्री वाइड तो होती हैं, स्टेट्स में भी होती हैं और इनकी सेम आइडियोलॉजी ही चलती है यूजुअली कंट्री वाइड भी और नेशन मतलब कि किसी स्टेट में भी। बट जो है ये जितनी भी Political Parties होती हैं इनको जो है खुद को रजिस्टर कराना पड़ता है किससे, इलेक्शन कमीशन से। Now what is election commission? Election commission एक इंडिपेंडेंट बॉडी है जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारे इलेक्शंस में, चाहे वो Political Party को रिकॉग्नाइज करना हो, उन्हें सिंबल देना उनका, या इलेक्शन कंडक्ट कराना हो, या इलेक्शन की डेट अनाउंस करनी हो, सब काम क्या करती है इलेक्शन कमीशन करती है। एक ऑटोनॉमस बॉडी है। तो जब भी कोई पार्टी जो है, जैसे मैंने आपको क्या बताया, साढ़े सात सौ से भी ज़्यादा इलेक्शन कमीशन के पास जो पार्टीज़ हैं वो रजिस्टर हो रखी हैं, बट इतनी सारी पार्टीज़ का नाम आपको पता है क्या? साढ़े सात सौ का नाम तुम्हें पता है? मुझे भी नहीं पता, उससे भी ज़्यादा का नाम हो सकते हैं। तो ऐसा क्यों है कि हमें सिर्फ कुछ पार्टीज़ के बारे में पता होता है, जैसे बीजेपी, कांग्रेस, बीएसपी, हमें तो बहुत कम के बारे में पता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि काफ़ी कम Political Parties ही होती हैं जो रिकॉग्नाइज Political Party बन पाती है। तो ये काम कौन करती है? इलेक्शन कमीशन करती है। जो Political Party जो है कुछ एक पर्टिकुलर क्राइटेरिया को अचीव कर लेती है तो इलेक्शन कमीशन उसको स्पेशल प्रिविलेजेस देती है। क्या देती है? स्पेशल प्रिविलेजेस देती है। और वो स्पेशल प्रिविलेजेस क्या होती है? उस पार्टी को अपना उसका सिंबल मिलता है और ये राइट मिलता है कि उस पार्टी के जो ऑफिशियल कैंडिडेट्स हैं वही उस सिंबल को यूज़ कर सकते हैं। तो ये काम कौन करती है? इलेक्शन कमीशन करती है। और जब किसी पार्टी को इलेक्शन कमीशन उनका सिंबल दे देती है तो वो एक रिकॉग्नाइज Political Party बन जाते हैं। तभी हमें कुछ ही रिकॉग्नाइज Political Parties के बारे में पता होता है। अब ये जो रिकॉग्नाइज Political Parties है ये स्टेट लेवल पे भी होती है और नेशनल लेवल पे भी होती हैं। तो इनका भी क्राइटेरिया सेट है, यानी कि एक नेशनल लेवल की, नेशन वाइड लेवल की अगर आपको रिकॉग्नाइज Political Party बनना है तो आपने क्या क्या फुलफिल करा होना चाहिए, और अगर स्टेट लेवल की रिकॉग्नाइज पार्टी बनना है आपको तो आपने क्या क्या क्राइटेरिया फुलफिल करा होना चाहिए। तो ये क्राइटेरिया पे एग्जाम में हमें क्वेश्चन आ जाता है तो पढ़ लेते हैं। तो EC has set up criteria of the proportion of votes and seats to be recognise as national parties, यानी कि जो इलेक्शंस होते हैं ना उनमें इतने नंबर ऑफ वोट तुमने जीत रखे होंगे, इतने नंबर ऑफ सीटें आपने जीत रखी होगी तो आप रिकॉग्नाइज पार्टी बन जाओगे। ऐसे ऐसे क्राइटेरिया इलेक्शन कमीशन ने सेट कर रखे हैं जो हमारे लिए लर्न करने का इज इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देखो आप, नेशनल पार्टी बनने के लिए, नेशनल पार्टी बनने के लिए दो क्राइटेरिया है। क्या? दो क्राइटेरिया, ठीक है। सबसे पहले तो जो क्राइटेरिया वो ये है कि या तो एटलीस्ट सिक्स परसेंट ऑफ टोटल वोट्स हो किसी पार्टी के पास लोकसभा के, सिक्स परसेंट ऑफ टोटल वोट्स हो लोकसभा के, या फिर अगर लोकसभा के सिक्स परसेंट वोट्स नहीं हुए हैं तो सिक्स परसेंट ऑफ वोट्स हो जाए चार लेजिस्लेटिव असेंबली के, यानी कि चार स्टेट्स के इलेक्शन के सिक्स परसेंट ऑफ वोट्स हो, ठीक है। एक ये कंडीशन फुलफिल करनी है और दूसरी क्या करनी है, एटलीस्ट फोर सीट्स इन लोकसभा, चार सीटें होनी चाहिए लोकसभा में। तो अगर ये दोनों कंडीशन फुलफिल हो गई तो एक पार्टी को हम रिकॉग्नाइज नेशनल पार्टी कह देते हैं, ठीक है। तो इन दोनों में तो चॉइस है कि या तो एटलीस्ट सिक्स परसेंट ऑफ टोटल वोट्स हो जाए लोकसभा के, या सिक्स परसेंट वोट्स हो जाए चार लेजिस्लेटिव असेंबली के, इन दोनों में तो चॉइस है, बट ये तो करनी ही करनी है फुलफिल, ठीक है। तो वन टू, ये दो सिचुएशन अगर किसी पार्टी ने फुलफिल कर दी तो वो बन जाती है क्या, रिकॉग्नाइज नेशनल पार्टी।
तो ये क्राइटेरिया
क्राइटेरिया होता है एक रिकॉग्नाइज नेशनल पार्टी बनने का। तो अब हम डिस्कस करते हैं कि हमारी कंट्री में जो 2019 के इलेक्शन हुए थे उसके बाद कितनी पार्टीज को रिकॉग्नाइज नेशनल पार्टीज बोला गया था।
So let's
See the list of national parties. Book में हमारे को गिवन है, तो आई सजेस्ट यू कि आप एक बार इसको बुक में से अच्छे से रीड करना। यहाँ पे मैं आपको शॉर्ट फॉर्म में थोड़ा थोड़ा बता रही हूँ हर एक Political Party की जो मेन चीज़ जो आपको याद रखनी है, ठीक है। तो फर्स्ट देख लेते हैं हम Indian National Congress. It is one of the oldest parties of the world. बहुत पुरानी पार्टी है ये, यानी कि बहुत ज़्यादा समय पहले ये लॉन्च हुई थी। कब फाउंड हुई थी ये? 1885 एडी में। And you guys know very well that जो है कांग्रेस जो है हमारी फ्रीडम स्ट्रगल से जो है बहुत ही ज़्यादा फ्रीडम स्ट्रगल जब हमारा लॉन्च हुआ था उस समय पे जो है कांग्रेस वॉज वेरी एक्टिव, ठीक है। तो फाउंड कब हुई थी? 1885 में। सिंबल क्या है इसका? हैंड। एंड आइडियोलॉजी है इसकी सेक्युलरिज्म, ठीक है। सेक्युलरिज्म मतलब धर्मनिरपेक्षता, यानी कि सभी धर्म इक्वल हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे मूव करते हैं हम। Next BJP, Bharatiya Janata Party, founded by reviving the Bharatiya Jana Sangh in 1980।
is B is
Symbol क्या है? लोटस है। Ideology is it draws inspiration from our ancient history, ancient culture and values. हमारी एंशिएंट कल्चर एंड वैल्यूज से इंस्पिरेशन ड्रॉ करते हुए बनी है बीजेपी की ideology. Main things of BJP ideology is integral humanism, Antyodaya, uniform civil codes etcetera, ठीक है। And it came to power in 1998 as a leader of NDA की तरह इमर्ज हुई थी। एंड अगर अभी की बात करें हम तो in 2019 election it was the largest party with 303 members. Okay, next party पे मूव करते हैं हम। Next party BSP, founded in 1984।
party is
Founder कौन है? कांशीराम जी। सिंबल क्या है? एलिफेंट है। सिंबल्स को मैं पेश भी कर रही हूँ। आइडियोलॉजी है they represent and secure power for the Bahujan Samaj, which includes Bahujan Samaj के लिए ये पावर सिक्योर करते हैं। बहुजन समाज में Dalit, Adivasis, OBCs and other religious minorities आती हैं। इंस्पिरेशन साहू महाराज जी, रामस्वामी पेरियार एंड बाबा साहेब अंबेडकर से लेकर इन्होंने अपनी आइडियोलॉजीज को फॉर्म करा है। एंड मेजर बेस क्या है इस पार्टी का? UP, MP and Uttarakhand.
party is आगे
CPIM, Communist Party of India is there. Then we have national parties में we have Communist Party of India Marxist. Okay, then we have, we can say National Congress Party. हमारे को बुक में बहुत डिटेल में गिवन है इनके बारे में, आप इनको रीड कर सकते हो। Then this is also important, ये हमें याद रखना है, AITC, All India Trinamool Congress, founded in 1998। Leader कौन है? ममता बनर्जी। आइडियोलॉजी क्या है इनकी? Secularism and federalism. Secularism meaning आपको पता है, फेडरलिज्म मतलब भी आपको पता है, यानी कि they strongly believe in two types of government, यानी कि स्टेट की गवर्नमेंट अलग हो, सेंट्रल की गवर्नमेंट अलग हो। एंड ये रिकॉग्नाइज हुई थी as national party in 2060। They have a very strong base in West Bengal, Arunachal Pradesh also, Tripura also and Manipur also.
तो अब हमने
काफ़ी सारे नेशनल पार्टीज को देख लिया है, अब हम आते हैं स्टेट पार्टीज के ऊपर। तो other than national parties state parties भी होती हैं जो इलेक्शन कमीशन ने क्लासीफाई कर रखी है, इनको रीजनल पार्टीज भी बोला जाता है।
एंड जो है ये बहुत रीजनल रीजन्स में तो ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती ही हैं। एट द सेम टाइम जो रीजनल पार्टीज़ हैं या जो स्टेट पार्टीज़ हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इन द अलायंस फॉर्मेशन। जो मैंने आपको ए बी सी डी का एग्जाम्पल दिया था ना कि सपोज करो मेजोरिटी गवर्नमेंट किसी की भी नहीं बनी हो, ए बी सी डी तीनों की चारों की नहीं बनी, तो टाइम्स क्या होता है, क्या बनते हैं, अलायंसेस बन जाते हैं, तीन चार पार्टीज इकट्ठी आगे सरकार बना लेती है। तो उस समय पे रीजनल पार्टीज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। This made the parliament of India very diverse, ठीक है। तो ये जो रीजनल पार्टीज़ हैं इन्होंने हमारी पार्लियामेंट को बहुत डाइवर्स बना देते हैं। जब कभी भी अलायंस फॉर्म होते हैं या कोलिशन गवर्नमेंट बनती है तो अलग अलग रीजनल पार्टीज़ भी जो है सरकार मेजोरिटी फॉर्म करके, अलायंस फॉर्म करके जो है सरकार बना लेती हैं। तो उससे क्या होता है, हमारी जो पार्लियामेंट होते हैं उसमें अलग अलग रीजनल पार्टीज़ के भी कैंडिडेट्स जाके बैठे होते हैं जो अलग अलग रीजन्स की जो रिप्रेजेंटेशन है उसको शो करते हैं। तो इसलिए रीजनल पार्टीज जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। Sometime national parties are compelled to form alliances with state parties if they did not gain majority. तो जब मेजॉरिटी नहीं होती है तो नेशनल पार्टीज़ जो हैं उन्हें रीजनल पार्टीज़ से अलायंस फॉर्म करना पड़ता है, इससे रीजन्स को काफ़ी अच्छा रिप्रेजेंटेशन मिल जाता है। तो अब आपको याद रखना है नेशनल पार्टी बनने के लिए तो एक क्राइटेरिया था वो हम याद कर चुके। अब रिकॉग्नाइज स्टेट पार्टी बनने के लिए क्या क्राइटेरिया है, at least six percent of votes in a state legislative assembly. किसी भी लेजिस्लेटिव असेंबली में जो है at least six percent of vote होने चाहिए and two seats.
और
And example Samajwadi party आप लर्न कर सकते हो किसका, रिकॉग्नाइज स्टेट पार्टी का। अब मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, that is challenges to political parties.
Parties यानी कि Political Parties किस टाइप की प्रॉब्लम चैलेंजेस फेस करती है। तो पहला लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी, यानी कि Political Parties के अंदर भी डेमोक्रेसी कम होती है। यानी कि कई बार ऐसा होता है कि जो पार्टी के जो टॉप लीडर्स होते हैं, सब कुछ पार्टी में जो चल रहा है उसकी जानकारी टॉप लीडर्स को होती है, जो एक्टिव मेंबर्स होते हैं, जो काम कर रहे होते हैं, उन्हें ज्यादा कुछ नॉलेज नहीं होती है। एंड पार्टी के अंदर भी पार्टी पॉलिटिक्स चलती रहती है। आपने कभी इस वर्ड का नाम सुना होगा, पार्टी पॉलिटिक्स, यानी कि पार्टी के अंदर ही जो बड़े बड़े लीडर्स होते हैं वो सारी की सारी पावर को इकट्ठा कर लेते हैं, एक से दो लीडर्स, और बाकी सब लीडर्स को इतनी नॉलेज नहीं होती है। और जो कुछ जैसे कोई बात है, कोई डिसीजन लेना है Political Party के अंदर भी कितने डिसीजन लेने होते हैं, तो इंटरनल डेमोक्रेसी कम होती है पार्टीज को, ये काफी बड़ा चैलेंज है। तो बेसिकली जो बड़े बड़े लीडर्स होते हैं सारी की सारी पावर वही इकट्ठी करके अपने पास रख लेते हैं। इनसाइड पार्टी पॉलिटिक्स बहुत ज्यादा चलती है, ये एक चैलेंज है। दूसरा चैलेंज है डायनेस्टिक सक्सेशन। आपको इसका एग्जांपल भी पता होगा, कई बार ऐसी भी पार्टी हमने देखी है जहाँ पे क्या हो रहा है कि जो पार्टी के टॉप पोजीशंस है वो ज्यादातर फैमिली मेंबर्स ही सिक्योर करें, यानी कि पहले पापा बन गए, फिर उनकी वाइफ बन गई, फिर बेटा बन गया, ठीक है। तो जो पार्टी की टॉप पोजीशंस है वो डायनेस्टिक राजा महाराजाओं के टाइम पे जैसे होता था ना, राजा का बेटा राजा बनेगा, तो कई ऐसी Political Parties बन जाती है जहाँ पे क्या होता है कि जो टॉप पोजीशंस है वो सिर्फ और सिर्फ कौन लेने लगते हैं, फैमिली मेंबर्स लेने लगते हैं। This
Second problem क्या है, डायनेस्टिक सक्सेशंस। काफ़ी सारी पार्टीज ऐसी है नेशनल लेवल पे भी है, रीजनल लेवल पे भी है, जिनको जो है यूजुअली क्या होता है टॉप पोजीशंस तो सारे फैमिली मेंबर्स ही जो है वो ऑक्यूपाई कर लेते हैं, और कई बार इस वजह से जो लेस एक्सपीरियंस्ड होते हैं उनको टॉप पोजीशंस मिल जाती है। तो ये हो गई second problem, that is dynastic succession. Next problem आती है growing role of money and muscle power in politics. तो कई बार ऐसा होता है Political Parties जो हैं जब नॉमिनेशन अपने टिकट देती हैं किसी कैंडिडेट को, तो कई बार जो है वो किसी ऐसे कैंडिडेट को टिकट दे देती है जिस पे बहुत पैसा होता है, जिस पे काफ़ी सारा पैसा होता है, या फिर जिनका क्रिमिनल बैकग्राउंड भी होता है। तो इस वजह से जो है रोल ऑफ मनी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है हमारी पॉलिटिक्स के अंदर। कभी-कभी किसी अमीर बिजनेसमैन को, बिग बिजनेसमैन को जो है टिकट दे दी जाती है, बिकॉज वो क्या करेगा, फिर वो इलेक्शन कैंपेन पे पैसा लगाएगा, अपना खर्चा करेगा। और कई बार क्रिमिनल्स को भी जो है कई पार्टीज़ जो है सपोर्ट करने के लिए उनकी जो है उनकी तरफ से सपोर्ट लेने के लिए या फिर उनका पैसे को यूज़ करने के लिए क्या कर देती है, उन्हें टिकट दे देती है। उससे क्या होता है, हमारे को एक अच्छा कैंडिडेट तो नहीं मिल रहा है ना, तो इसीलिए ये भी एक प्रॉब्लम है, growing role of money and muscle power. Muscle power मतलब कई बार क्रिमिनल्स को टिकट मिल जाती है, कई बार सिर्फ पैसे वाले लोगों को टिकट मिल जाती है और हमें एक अच्छा कैंडिडेट नहीं मिलता। तो कई बार Political Parties ऐसे लोगों को भी क्या कर देती है, कैंडिडेट नॉमिनेशन फाइल कर देती है उनका, तो वो हमारे लिए सही नहीं है। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं लैक ऑफ मीनिंगफुल चॉइस। अब ये एक और हमारा चैलेंज है पॉलिटिकल पार्टी का। ये इसलिए है क्योंकि देखो आजकल अगर आप देखो तो ऐसा कहा जाता है कि Political Parties हमें एक, अ, फेयर चॉइस नहीं देती है। हम अगर आप देखो तो आपको सारी Political Parties सेम सेम ही लगेंगी। ऐसा हमारे बुक में लिखा है that lack of ideological difference between different governments, यानी कि जो भी गवर्नमेंट बनती है, जैसे आइडियोलॉजी का ही तो सारा खेल है, सब हमें अपनी आइडियोलॉजी बताती है कि हम ये करेंगे तो आप हमें वोट दो, बट आजकल हर एक गवर्नमेंट की, हर एक Political Parties की आइडियोलॉजी थोड़ी बहुत सेम सेम सी ही हो गई है, इसलिए जनता को काफ़ी डिफिकल्ट हो गया है एक फेयर चॉइस के लिए चूज़ करने के लिए कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी सही है। तो ये चार चैलेंजेस हैं, चारों चैलेंजेस आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। पहला चैलेंज क्या था, रिवाइज कर लेते हैं, लैक ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी। आपस में पॉलिटिकल पार्टी के अंदर ही पॉलिटिक्स चलती है, टॉप लीडर सब कुछ जानते हैं, वो सारी पावर को गेन कर लेते हैं। नेक्स्ट, डायनेस्टिक सक्सेशन की फैमिली मेंबर्स ही टॉप पोस्ट को यूज़ कर रहे हैं। Role of money and muscle power मतलब क्रिमिनल्स और जो पैसे लोग हैं उन्हें टिकट मिल जाती है। And last one, lack of meaningful choice, यानी कि Political Parties को अब अपनी आइडियोलॉजीज को थोड़ा थोड़ा डाइवर्स करना पड़ेगा सो दैट हम लोग उनमें से चूज़ कर सकें। बट आजकल Political Parties की आइडियोलॉजी जो है हमें एक मीनिंगफुल चॉइस नहीं दे रही हैं। तो विद दिस आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो गया है। अब आते हैं हम अपने चैप्टर के लास्ट टॉपिक पे और फिर ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। How can Parties be reformed, यानी कि ये जो प्रॉब्लम्स है Political Parties के अंदर, अ, उनको हम कैसे रिफॉर्म कर सकते हैं। तो उसके लिए काफ़ी लॉज बने हैं सुप्रीम कोर्ट में भी और कुछ सजेशंस हैं जो हमारी बुक में दिए हैं जो हमें लर्न करने हैं। तो पहला लॉ क्या है, एंटी डिफेक्शन लॉ। अब डिफेक्शन मतलब क्या होता है पहले ये समझ लो आप। तो डिफेक्शन एक ऐसी सिचुएशन होती है, कई बार कुछ एम पीज एंड एम एल एज जब जीत जाते हैं, सपोज करो वो एक पार्टी से जीत गए, तो जीतने के बाद कई बार कुछ एम पीज एम एल एज क्या करते हैं, अपनी पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी में चले जाते हैं, इस लालच में कि दूसरी पार्टी उन्हें मिनिस्टर बना देगी, कुछ हायर मिनिस्ट्री दे देगी। तो इस चीज़ को क्या बोला जाता है, डिफेक्शन। बट अब जो है हमारे यहाँ पे लॉ बन गया है anti defection law. According to this law if any M L A और M P changes he और she will lose the seat in the legislative. तो अगर आज के समय पे कोई अपनी सीट छोड़ के एक पार्टी से जीत गया है, फिर वो अपनी वाली सीट छोड़ के दूसरी पार्टी की तरफ जाना चाहते हैं, तो वो अपनी सीट ही खो देंगे, ठीक है। It made to prevent defection, ये डिफेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए ये लॉ बना है। Next, affidavit of property and criminal case detail. तो अब अगर सुप्रीम कोर्ट ने ये role of money and muscle power वाली सिचुएशन को कम करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने क्या करा है कि जिसको भी पार्टी जो है कैंडिडेट, जिस भी कैंडिडेट को पार्टी टिकट देती है, तो उसको पहले जो है अपना पूरा प्रॉपर्टी उस पर कितनी है, पैसा कितना है, सब कुछ की डिटेल जो है वो फिल करनी पड़ेगी, और जो है उसको अपने अगर उसके ऊपर कोई क्रिमिनल केस चल रहा है तो उसकी भी जो डिटेल्स है वो सब उस कैंडिडेट को जो है फिल करके देनी पड़ेगी, सो दैट पता हो अगर जो कैंडिडेट है उसकी पूरी डिटेल्स आपके पास हो कि वो कौन है, ठीक है, तब हम उन्हें वोट दें। अगर हमें देना है तो हम देंगे, नहीं देना है तो नहीं देंगे, तो कुछ छुपा नहीं रहना चाहिए। उनकी क्या कोई क्रिमिनल केस है तो वो भी बता दो, जितनी प्रॉपर्टी आप पे वो सब कुछ आप बता दो, ठीक है। The Supreme Court passed an order making it compulsory for filing an affidavit, it will include details of property, कितनी प्रॉपर्टी और अगर कोई क्रिमिनल केस है तो सब कुछ बता देना चाहिए। इसका बेनिफिट क्या है, it has made lot of information public to people, यानी कि अगर कोई ऐसा कैंडिडेट है जो खड़ा हो रहा है, सपोज करो उसको कोई क्रिमिनल केस करे तो एटलीस्ट पब्लिक को पता तो है, now it depends on public कि उन्हें वोट देना है या नहीं देना है। It will help them to take a balance decision, और इससे आप बैलेंस डिसीजन ले सकते हो। आगे मूव करते हैं हम इंटरनल डेमोक्रेसी इंक्रीज करने के लिए। इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि पार्टीज़ को ना रेगुलर बेसिस पे इलेक्शंस कंडक्ट कराने चाहिए और जितने भी वहाँ के लीडर्स हैं उनकी इनकम टैक्स रिटर्न्स फाइल करनी चाहिए। ओके, तो जब पार्टीज़ के अंदर भी टॉप मोस्ट पोजीशंस के लिए जो है इलेक्शंस होने चाहिए, जैसे अगर कोई पार्टी है, बीजेपी है, कांग्रेस है, तो वो अपनी पार्टी के अंदर भी पोजीशंस होती है, अलग अलग अध्यक्ष हो गए, ये हो गए, वो गए, तो उन सब के लिए पार्टीज़ को इंटरनली भी elections time to time conduct करने चाहिए।
ठीक है, okay.
So third one is internal democracy, यानी कि इलेक्शन कमीशन ने नेसेसरी कर दिया कि पार्टीज़ रेगुलर बेसिस पे ऑर्गेनाइज इलेक्शन करें, यानी कि पार्टीज़ में इंटरनली इलेक्शन हो अलग अलग पोस्ट के लिए, और पार्टीज़ को जो है बिल्कुल ही कंपलसरी कर दिया गया है दैट वो अपनी इनकम टैक्स रिटर्न जो है सब लोग फाइल करें। तो इसमें आगे हमें ये भी पॉइंट गिवन है दैट ये ज़्यादातर फॉर्मेलिटी के लिए ही होता है, इतना ज़्यादा जो है सीरियसली इस चीज़ को फॉलो नहीं करा जाता है, and we even don't know that इससे कितने इंटरनल डेमोक्रेसी इंक्रीज हुई है या नहीं हुई है। बट चलो हमने तो तीनों रिफॉर्म पढ़ लिए। जो तीनों रिफॉर्म जो है, पहला क्या था एंटी डिफेक्शन लॉ, दूसरा कौन सा था एफिडेविट ऑफ प्रॉपर्टी और क्रिमिनल केसेस, एंड तीसरा इंटरनल डेमोक्रेसी। तो ये तो रिफॉर्म्स थे। अब जो नेक्स्ट हमें पढ़ने हैं वो क्या है, सजेशंस।
आते हैं सजेशन।
तो ये रिफॉर्म्स नहीं है, ये सजेशन है, यानी कि ये कुछ बातें हैं जो सजेस्ट करी जाती है Political Parties को कि Political Parties को इन्हें अपना लेना चाहिए, ठीक है। तो अभी तक Political Parties ने इनको जो है अपनाया नहीं है, बट ये सजेस्ट करा जाता है उनको। तो लेट अस सी क्या सजेशंस है Political Parties की वर्किंग को अच्छा बनाने के लिए और चैलेंजेस को कम करने के लिए क्या क्या सजेशन दिए जाते हैं उनको। तो फर्स्ट इज इंटरनल इलेक्शन, यही कि जो है कंपलसरी कर दिया जाए कि रेगुलर बेसिस पे इंटरनल इलेक्शन हो। और क्या क्या सजेशन है कि जितनी भी Political Parties है अपना एक रजिस्टर बनाए जिसमें अपने मेंबर्स के सब नाम हो, हर Political Party अपनी कॉन्स्टिट्यूशन बनाए उसको फॉलो करे, और ओपन इलेक्शंस हो हाईएस्ट पोस्ट के, यानी कि Political Party के जो हाईएस्ट पोस्ट है जैसे अध्यक्ष हो गए और बड़ी बड़ी जितनी भी पोस्ट है उनके इलेक्शन ओपन हो, यानी कि सबके सामने हो, सो that जो है ऐसा ना हो कि चीटिंग करके किसी टॉप लीडर को, किसी भी लीडर को टॉप लीडर बना दिया जाए, समझ गए, या फैमिली डायनेस्टिक सक्सेशन हो रहा हो। तो इसलिए ये सब सजेस्ट करा जाता है कि ये Political Parties को करना चाहिए। Next, reserve seat for women होनी चाहिए, ये Political Party to provide at least one third ticket to women candidate.
Need for the suggestion.
दूसरा सजेशन ये है कि वुमेन के लिए वन थर्ड टिकट जो है वो रिजर्व कर देनी चाहिए। क्यों कर देनी चाहिए? To make sure the fair representation. Next क्या है, स्टेट फंडिंग ऑफ इलेक्शन। अब ये बड़ा अलग सा सजेशन है, ये है कि गवर्नमेंट जो है ना उनको जो है जो फंड्स होते हैं ना, पार्टी फंड होता है, इलेक्शन कैंपेन्स में जितना पैसा लगता है, तो ये कहा जाता है कि जो गवर्नमेंट है उन्हें देना शुरू कर देना चाहिए क्या, ये जितना भी फंड होता है, यानी कि गवर्नमेंट दे पैसा हर Political Party को। कैसे देगी?
या तो पेट्रोल, पेपर, टेलीफोन जो जो चीज़ें होती हैं उनमें दे दे, या फिर दे दे कैश में। कैश में जो है सारा का सारा फंड देना Political Parties को शुरू कर दे हमारी गवर्नमेंट। और किस बेसिस पे दे, यानी कि जो पार्टी जितने लास्ट इलेक्शन में जितनी सीट्स उन्होंने जीती थी उस हिसाब से हर पार्टी को पैसा मिलने लग जाए। यानी कि जिसने बहुत ज़्यादा सीट जीती थी तो उनको ज़्यादा पैसा मिले, जिन्होंने कम सीटें पिछले इलेक्शन में जीती थी उन्हें कम पैसा मिले। सो दैट यू नो ना दैट जब भी इलेक्शंस होते हैं, इलेक्शन कैंपेन में बहुत ज़्यादा पैसा यूज़ करा जाता है। तो इस चीज़ को हटाने के लिए एक ये भी सजेशन है that state funding of election होना चाहिए, यानी कि government should provide money to parties to support their election expenses. Election की जो फंडिंग वगैरह होती है ना, इलेक्शन कैंपेन, उसका पैसा government they on the basis of the previous election result.
तो ये बट
तीन सजेशन थे, दो किसी भी Political Party ने अभी एक्सेप्ट नहीं करे हैं। तो ये तीन सजेशंस क्या है, इंटरनल इलेक्शन हो, रिजर्व सीट फॉर वुमेन और स्टेट फंडिंग हो इलेक्शन कैंपेन के पैसों की, ठीक है। तो ये तीनों अभी माने नहीं गए हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम सम नॉन लीगल सजेशंस, एंड ये है जो हम लोगों को करना चाहिए। पहले हमने तीन सजेशन क्या पढ़े Political Parties को बेटर बनाने के लिए, उनकी वर्किंग को बेटर बनाने के लिए तीन सजेशन थे जो Political Parties को करने चाहिए। अब लास्ट के जो ये दो सजेशन है वो हमारे लिए, वी एज अ सिटीजन्स के लिए, that we as a citizens we should put pressure. अगर हमें अपने सामने कुछ Political Parties ऐसा लग रहा है कि कुछ गलत हो रहा है या रॉन्ग डिसीजन लिया गया है, तो थ्रू पिटिशन हमारे पास राइट है, पिटिशन फाइल करें, हम प्रोटेस्ट करें, पब्लिकली ऑर्डिनरी सिटीजन्स को जो है इकट्ठा करके किसी भी बात पे प्रोटेस्ट करें अगर कुछ गलत हो रहा है तो। तो वी एज अ सिटीजन्स हमारी भी ये ड्यूटी है कि अगर हमें अपने सामने कुछ गलत होता हुआ दिखता है तो हमें चुप नहीं रहना चाहिए। As a active citizen we should organise a movement और उस बात के खिलाफ हमें अपनी आवाज़ उठानी चाहिए, ठीक है, and be a part of politics, ठीक है। It can not be reformed unless those wishing to change it joined it, ठीक है। यानी कि अगर आप चाह रहे हो कि पॉलिटिक्स हमारी पॉलिटिक्स गड़बड़ है, पॉलिटिक्स गड़बड़ है, पॉलिटिक्स ऐसी है, पॉलिटिक्स ऐसी है, जब तक आप पॉलिटिक्स में खुद एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करोगे तब तक आप उसे ठीक नहीं कर सकते हो। तो इफ़ यू वांट कि जो है रिफॉर्म्स है पॉलिटिक्स में, तो हमें उसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करना चाहिए। एक्टिवली पार्टिसिपेट कैसे करें कि अपनी आवाज़ उठाएं, कुछ गलत हो रहा है तो उसके खिलाफ अपनी आवाज़ उठाएं। It is easy to criticise it from outside, outside से क्रिटिसाइज करना बहुत ईजी होता है, but the best way to change क्या है कि आप उसका एक पार्ट बन जाओ। तो विद दिस हमने पूरा ही चैप्टर कंप्लीट कर लिया। आई होप गाइज आपको अच्छे से ये चैप्टर समझ में आ गया होगा।
ले लूँगी व्हाट्स
आपसे नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम नेक्स्ट चैप्टर को ऐसे ही डिटेल में बिल्कुल फिनिश करने वाले हैं। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Class 10 SST की playlist चेक कर सकते हो, जहाँ पे Class 10 SST के सभी चैप्टर्स गिवन है एंड Class 10 ENGLISH की playlist भी गिवन है, जहाँ Class 10 ENGLISH के चैप्टर है, बाकी सब्जेक्ट्स की playlist भी गिवन है। तो जो सब्जेक्ट आपको पढ़ना हो आप जाके पढ़ सकते हो। तो अब मैं जा रही हूँ। प्लस अगर आपको notes चाहिए, इस चाहिए गाइस इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स चाहिए, डिटेल्ड आंसर्स चाहिए, एनसीईआरटी आंसर्स चाहिए, तो उसके लिए आप मेरी INSTAGRAM ID चेक कर सकते हो।
अगर आपको notes चैप्टर।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है। मैंने अपने INSTAGRAM ID पे जो है काफ़ी सारा Class 10 SST का इंग्लिश का STUDY MATERIAL अपलोड करा है, तो अगर आप यूज़ करते हो तो आप वहाँ से जाके एक्सेस कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है। तो अब मैं जा रही हूँ, bye bye, take care and best of luck. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहाँ हम नेक्स्ट चैप्टर डिस्कस करेंगे।